अगर आपकी किस्मत लिख सकेंगे हम तो हर खुशी आपके हिस्से में लिख देंगे हम। अगर आपकी किस्मत लिख सकेंगे हम तो हर खुशी आपके हिस्से में लिख देंगे हम, और जो मोड़ आपको अपनी मंजिल दिलाए उस रुख को भी आपके तरफ मोड़ देंगे हम। नमस्कार, मैं मिथुन यादव आप सबों का गाइस आज के सेशन में Competition Community पर स्वागत करता हूं। गाइस हम जो स्पेशल बैच हम लोग लेकर के आए हैं एसआई का, उसमें एक बहुत ही उम्दा टॉपिक का डिस्कशन आज हम करेंगे, जिस टॉपिक का नाम होगा simple interest and compound interest, यानी कि साधारण ब्याज एवं चक्रवृद्धि ब्याज। ठीक है, आइए इस टॉपिक में गाइस हम लोग बात क्या करेंगे, आज हम लोग जो है सो फॉर्मूले से दूर जाकर एक नई दुनिया बसाएंगे। क्लियर है क्या? चलिए सर, क्या है सिंपल इंटरेस्ट? देखिए सिंपल इंटरेस्ट और साधारण ब्याज में क्या क्या हम लोग बातें कर सकते हैं, क्या क्या टर्मिनोलॉजी का इस्तेमाल होगा, ये हम बात करते हैं। चलिए देखिए, इसमें जनरली आपको दो टर्मिनोलॉजी का इस्तेमाल होता है। सर एक टर्मिनोलॉजी आपका क्या होगा, देखिएगा प्रिंसिपल, जिसको हिंदी में क्या बोलते हैं आप लोग, मूलधन। क्या बोलते हैं हम लोग इसको, मूलधन बोलते हैं। सर मूलधन होती क्या है, हम लोग जो पैसा किसी को आप उधार देते हो या किसी से उधार आप लेते हो उसी को हम लोग क्या बोलते हैं गाइस, मूलधन बोलते हैं, यानी प्रिंसिपल बोलते हैं, जिसको हम लोग शॉर्ट में पी से दिखाएंगे। ठीक है, एक आपका अगला टर्म है गाइज अमाउंट, जिसका हिंदी में बोलते हैं हम लोग मिश्रधन। सर इसको क्या बोलते हैं समझिएगा ध्यान से आप लोग। ठीक है सर, ये जो मान लीजिए एग्जांपल कि हमने आपको सौ रुपये उधार दिया और आपने मुझे बदले में एक सौ बीस रुपया वापस ला के दिया, तो सर वो बीस रुपया क्या है? सर वो जो बीस रुपया है वो है गाइज आपका इंटरेस्ट। मतलब जब आप मूलधन को इंटरेस्ट के साथ किसी को वापस कर देते हैं तो उसको हम लोग क्या बोलते हैं गाइज, क्या बोलते हैं हम लोग उसको, अमाउंट बोलते हैं, यानी मिश्रधन बोलते हैं। या सिंपल भाषा में बोलिए कि अगर हमने बैंक में जमा किया सौ रुपया, वो बढ़कर हो गया हमारा डेढ़ सौ रुपया, तो जो डेढ़ सौ हो गया यानी जो बढ़कर हो जाती है उसी को हम लोग क्या बोलते हैं गाइज, अमाउंट। तो अक्सर क्वेश्चन में इस तरह की भाषाओं का इस्तेमाल करेंगे और हम लोग उस पर जाके समझ जाएंगे कि सर ये अमाउंट दिया हुआ। ठीक है, तो इसका मतलब सर अमाउंट का मतलब क्या हुआ, हम बोले अमाउंट को ए से डिनोट करते हैं, इसका मतलब होगा principal plus guys simple interest. ठीक है, तो sir principal plus simple interest को क्या बोलेंगे हम लोग, अमाउंट। अगर कंपाउंड इंटरेस्ट पढ़ेंगे गाइस तो यहाँ पे हम लोग कंपाउंड इंटरेस्ट की चर्चा करेंगे। बात क्लियर हुआ? ठीक है सर, अब एक बात और समझिएगा यहाँ पे, ठीक है, क्या समझेंगे, ध्यान सुनिएगा। अब यहाँ पर एक छोटी सी बात आपको रेट समझाऊंगा। रेट आप लोग को पता है सर रेट होती क्या है। सर इसको हिंदी में क्या बोलते हैं, हम बोले बाबू इसको हिंदी में बोलते हैं हम लोग दर। क्या बोलते हैं हम लोग, दर। सिंपल भाषा में समझाऊं, हम बोले हाँ, सौ रुपये पर एक साल में मिलने वाली जो ब्याज होती है उसको हम लोग क्या बोलते हैं गाइस, दर बोलते हैं। ठीक है, क्या बोले सर आप लोग, हम बोले हाँ सुनिएगा, सौ रुपये पर, ठीक है, एक साल में, सौ रुपये पर एक साल में मिलने वाली ब्याज, मिलने वाली ब्याज, ब्याज को दर बोलते हैं, दर कहते हैं। ठीक है सर, इसको इंग्लिश में कैसे बोलेंगे, हम बोले बता देते हैं, टेंशन ना लो। हम बोले interest on rupees hundred for one year is known as rate. ठीक है बात, हाँ सर समझ आ गया। हम बोले अब कहानी देखिए समझिएगा, इस रेट को समझ आ गया। हम बोले हाँ अब समझिए। मान लीजिए गाइज कि हम लोग सौ रुपया मान लो किसी को उधार दिए एक साल के लिए, कितना दिए हम लोग, एक साल के लिए दिए, और ये एक साल में गाइज हमको जो यहाँ पे ब्याज मिला वो आर रुपया मिला। कितना मिला, आर रुपया, ठीक है। चलिए सर आप बताइए, हम बोले ठीक है सौ रुपया में अगर एक साल में आर मिला तो एक रुपया में कितना हुआ, हम बोले बताइए एक रुपया में अगर एक साल में कितना मिलेगा, तो आप बोलोगे सर ये मिलेगा आर बटे कितना, सौ मिलेगा। कितना मिलेगा, आर बटे कितना मिलेगा, सौ मिलेगा। बढ़िया, हम बोले ठीक है सर। आप समझिएगा जरूरी नहीं कि एक रुपया हो, कभी आपको दस हजार किसी उधार देना होगा, कभी पांच हजार, कभी पंद्रह हजार। तो एक जो अलग अलग टर्म है, अलग अलग जो अमाउंट है, इसके लिए एक जनरल फॉर्मूला होता है गाइज, मतलब जनरल टर्म का इस्तेमाल करते हैं पी, जिसको शॉर्ट में हम लोग प्रिंसिपल का ही रूप दिए थे, ठीक है। तो मान लीजिए पी रुपया में कितना मिलेगा, तो आप बोलोगे सर कि पी रुपया में एक साल में कितना मिलेगा, तो ये एक रुपया था, इसको पी से मल्टीप्लाई करो क्या बचेगा, पी आर अपन कितना, हंड्रेड। हम बोले जरूरी है क्या कि हर साल आप इक्कीस सौ एक ही साल के लिए उधार लोगे या दोगे, कभी दो साल कभी तीन साल, तो उसके लिए क्या करते हैं टी हम लोग टर्म लिख देंगे। तो ये पी है इसको हम लोग क्या करेंगे, देखिएगा टी ईयर्स में, ठीक है, टी ईयर्स में क्या लिखेंगे हम लोग, तो सर एक साल क्या तो टी के लिए तो टी से मल्टीप्लाई कर देंगे, तो ये हो जाएगा पी आर टी अपन क्या होता है हंड्रेड, जिसको हम लोग क्या बोलते हैं सिंपल इंटरेस्ट बोलते हैं। क्या बोलते हैं, सिंपल इंटरेस्ट। तो अभी तक आप बचपन से इस फॉर्मूले को कई बार आप देखे होंगे, ठीक है। तो आज उम्मीद करते हैं कि ये बात समझ में आया होगा सर ये फॉर्मूला आया कहाँ से। अब देखिए इसमें कुछ टर्मिनोलॉजी का इस्तेमाल हुआ, अगर आप ध्यान से देखें तो सर ये यहाँ पे पी तो समझ आ गया, सर ये आर क्या होती है, हम बोले अभी देखे थे हम लोग रेट देखे थे, ठीक है सर। रेट हमेशा देखिए पर एनम होती है, क्या होती है गाइस, वो रेट हमेशा क्या होती है, पर एनम होती है। डन। अब समझें ये एक, एक, एक यहाँ पे टर्मिनोलॉजी इस्तेमाल हुआ टी मतलब क्या होता है गाइस, समय, टाइम होता है, ठीक है। टाइम को क्या बोलते हैं आप लोग, समय बोलते हो, ठीक है। अब समझिएगा एक बात ध्यान रखना, समय को हमेशा आपको ईयर में लेना है। हो सकता है पेपर में कहीं आपको आठ महीना, कभी चार महीना, कभी दो महीना दे देगा, तो गाइस उसको चेंज करने मत भूलिएगा, नहीं तो तकलीफ होगी, ठीक है। चलिए तो इस तरह से इस फॉर्मूले को हमने देखा। ये गाइस हम लोग अब क्या कर सकते हैं, याद है ना, सवालों के रूप करते हैं, लेकिन उससे पहले एक बात बताऊंगा कि जब भी कोई सवाल बोले कि हमने कुछ बैंक में कुछ अमाउंट जमा किया, तो अब हमेशा मन में सौ मानकर चलिएगा कि मान लीजिए कि हम सौ रुपया बैंक में जमा किए, ठीक है, सौ का हम पीछा छोड़ेंगे नहीं। आइए अगला सवाल आपकी स्क्रीन पर आने वाला है, तो देखते बात करते हैं क्या बोला है। ध्यान से पढ़िए सवाल को, क्या है बोला कि साधारण ब्याज की किस दर से कोई धन आठ वर्ष में दोगुना हो जाएगा, ठीक है, किस, तो भाई देखो इसके लिए सब कुछ नहीं दिया, ना अमाउंट दिया ना और कुछ दिया है, ठीक है। तो भाई क्या कर सकते हैं, हम बोले देखो साधारण ब्याज की किस दर से, दर पूछा नहीं रेट पूछा, तो हमने डेफिनेशन रेट का क्या पढ़ाया था, सौ रुपये में एक साल में, एक साल में जो मिलने वाली जो ब्याज होती है इसको क्या बोलते हैं, दर। सर दोगुना हो जाएगी, हमने बोला टेंशन ना लो आप, हम मान लेते हैं कि बैंक में हमने सौ रुपया जमा किया, सर दोगुना हो जाएगा, इसका मतलब कितना हो जाएगा आप बोलो सर ये दो, दो गुना हो जाएगा मतलब दो सौ रुपया हो जाएगा। तो हमने बोला देखो दो सौ में तो सौ रुपया तो हमारा है ना, क्योंकि हम सौ रुपया रखे दो सौ रुपया मतलब हम बोले सर इंटरेस्ट कितना मिला आपको, तो आप बोलो सर इंटरेस्ट तो हमको सौ रुपया मिला, बताइएगा कितना मिला आपको, सौ रुपया। सर इंटरेस्ट हमको मिला सौ रुपया, कितना साल में, एक साल में, आठ साल में समझिए। तो ये जो मिला आपको इंटरेस्ट कितना, आठ साल में मिला है, ठीक है।
तो सर आठ से आठ साल में हमको कितना इंटरेस्ट मिला, सौ रुपया। हम बोले एक साल में कितना मिलेगा बताओ तो। तो क्योंकि देखिएगा सौ रुपये पर आठ साल में आपको आठ सौ रुपया इंटरेस्ट मिला। हम बोले सौ रुपये पर एक साल में कितना इंटरेस्ट मिलेगा, तो आप बोलोगे सर ये तो हंड्रेड अपन क्या हो जाएगा एट, इसको मतलब कितना हो जाएगा साढ़े बारह पॉइंट, है ना। और साढ़े बारह का मतलब होता है, देखिएगा फिर से पढ़ो, सौ रुपये पर एक साल में मिलने वाली जो ब्याज होती है वो कितना साढ़े बारह, मतलब रेट भी कितना होगा हमारा साढ़े बारह डेफिनेशन के हिसाब से। इस तरीके से बिना कुछ पेन चलाए हम लोग क्या कर सकते हैं, यहाँ से आंसर दे सकते हैं कितना ट्वेल्व पॉइंट फाइव परसेंट जो हमारा क्या होगा रेट होगा। बात समझ आया कि नहीं? हमेशा एक ही बात करना है, अगर आठ साल में अगर सौ रुपया तो एक साल में साढ़े बारह रुपया, तो सौ रुपये पर एक साल में साढ़े बारह मिला, मतलब रेट ऑफ इंटरेस्ट कौन सा ऑप्शन गाइस क्या हो जाएगा ये फर्स्ट ऑप्शन, ठीक है। कोई फार्मूले को लगाने की जरूरत नहीं है, एक ही बात याद रखिए, सौ रुपये पर एक साल में मिलने वाले ब्याज को रेट बोलते हैं, ठीक है। चलिए उम्मीद करते हैं गाइस, है ना, इसको कोई बच्चे फार्मूला भी लगाना चाह रहा होगा तो फार्मूला लगाने की जरूरत नहीं है, अगर कोई लगाना चाहे तो लगा देता हूँ, इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए आप, ठीक है। देखिए कोई बच्चा लगाना चाहे फार्मूला तो लगा लीजिए, लेकिन फिर बोलता हूँ फार्मूले से कोई मतलब नहीं है, सिलेक्शन वो आपको नहीं कराएगा, ठीक है, क्योंकि हमें कुछ बेहतरीन अंदाज सीखना पड़ेगा बड़े बड़े सवालों का करने के लिए। चलिए सिंपल इंटरेस्ट का फॉर्मूला मैं लगा देता हूँ, लेकिन इसका थोड़ा बचिए सबसे आप, टी आर अपन कितना हंड्रेड। सर देखिए सिंपल इंटरेस्ट भी सौ रुपया, क्योंकि देखो सौ रुपया रखे दो सौ रुपया इंटरेस्ट कितना मिला सौ, तो यहाँ पे क्या रख देंगे हम लोग सौ, प्रिंसिपल के यहाँ पर भी सौ रखेंगे क्योंकि हम लोग जमा भी कितना किए थे सौ रुपया मानकर हम लोग चल रहे थे, ठीक है। सर आर निकालना था, हम बोले ठीक है डिवाइड बाय सौ तो होगा ही, और टाइम कितना था गाइस, टाइम हमारा कितना था दो साल या आठ साल, आठ रहने दो, सौ से सौ कट जाएगा, ये आठ से डिवाइड कर दो उसको कितना बार में साढ़े बारह बार में। तो यहाँ से भी गाइस वही बात है, रेट निकालोगे साढ़े बारह परसेंट, तो ये फॉर्मूले से कोशिश करिएगा कि इससे हम लोग बचा जाए, ठीक है। उम्मीद करते हैं गाइस दोनों ही तरीका आपका क्या रहा क्लियर रहा होगा। चलिए अगला सवाल आपकी स्क्रीन पे ये रहा। सवाल क्या बोला सर, कोई कोई ध, कोई धन साधारण ब्याज की दर से छह वर्ष में दो गुना हो जाता है तो कितने वर्ष में चार गुना हो जाएगी? एक उम्दा सा सवाल है मेरे हिसाब से, समझिए क्या है सवाल सर। हमारे बिना पेन चलाए कोई फार्मूला लगा, ऐसे सवालों के लिए फार्मूला लगाओगे दो बार लगाना पड़ेगा, लेकिन जो हम तरीका बताते हैं परसेंटेज के हिसाब से बनाओगे तो गाइज काफी आसान हो जाएगा। हम बोले सवाल क्या बोला, कोई धन, कोई धन का मतलब हम तो सौ रुपया मानेंगे भैया, सौ है ना, कि सौ, कोई धन साधारण ब्याज की दर से छह वर्ष में दो गुना हो गया, इसका मतलब क्या समझे? हम बोले भैया सौ रुपया रखे दो गुना हो जाने का क्या मतलब हुआ? हम बोले सर दो गुना होने का मतलब क्या हो जाएगा, दो सौ रुपया हो गया। हम बोले सुनो तो इसका मतलब तुमको इंटरेस्ट कितना कमाए सर, सौ रुपया इंटरेस्ट कमाए होंगे तो कितना साल, कितना साल लग गया आपको? अरे सर छह साल लग गया, समझो दो गुना हो गया मतलब सौ रुपया रखे दो सौ रुपया हो गया, मतलब इंटरेस्ट कितना कमाए सौ, मतलब सौ रुपया इंटरेस्ट कमाने आपको समय कितना लग जाता है, छह साल सवाल बोल रहा है। तो बोला कि सर चार गुना होने में कितना समय लग जाएगा, रुक जाइए, चार गुना का मतलब क्या समझते हैं सर, सौ रुपया रखेंगे हो कितना जाएगा बताओ सर, ये हो जाएगा कितना चार सौ, सौ गुना चार गुना मतलब चार सौ। हम बोले अच्छा सौ रुपया अगर रखे चार सौ रुपया अगर इंटरेस्ट कितना कमाए सर, इंटरेस्ट कमाए कितना तीन गुना, ठीक है। अब मुझे बताइए कि सौ रुपया कमाने में आपको छह साल लग गया था, तीन सौ रुपया कमाने में कितना लगेगा? अरे सर इसका तीन गुना लगेगा। देखिएगा ये इसका कितना गुना है तीन गुना, तो सर ये समय भी कितना हो जाएगा देख लो तीन गुना, इसका मतलब सर समझे, हम बोले हाँ तीन सौ रुपया कमाने में हमको कितना लग जाएगा अठारह साल, छह तिया कितना होता दोस्त अठारह साल। बात समझा के नहीं? तो ये उम्दा तरीका जो आपको सोचने का हम बता रहे हैं उसी से आगे बढ़ना है और आपको क्या करना है सवाल को टिक करना, कहां से ऑप्शन नंबर ए है। बात क्लियर हुआ क्या नहीं?
सौ रुपया छह साल में तो तीन सौ रुपया हमको अठारह साल में लगेगा। उम्मीद करते हैं गाइस ये तरीका आपको क्लियर रहा होगा। आइए अगला सवाल आपकी स्क्रीन पे ये रहा, ठीक है। सवाल क्या बोला समझिएगा कि एक महाजन साधारण ब्याज पर पांच प्रतिशत की दर से पंद्रह सौ रुपया चार वर्ष के लिए क्या किए, चार वर्ष के लिए ब्याज में देते हैं, तो चार वर्ष पश्चात उसे कितने प्रतिशत का लाभ होगा। हम बोले अरे बहुत सिंपल सवाल है, तो पेन चलाने की कोई नौबत ही नहीं आएगी, समझिएगा। अब यहाँ पे देखिए क्या सवाल बोल क्या रहा है कि देखिएगा, इफ ए मनी लेंडर क्या अर्न्स इतना रुपीज क्या इंटरेस्ट एट द है ना five percent simple interest if he gives interest for four years, ठीक है। तो यार सिंपल सी बात है, एक बात सिंपल इंटरेस्ट में याद रखिएगा कभी इंटरेस्ट नहीं बदलती है। अगर एक साल चार, अगर एक साल का चार परसेंट, दो साल का आठ परसेंट होगा, ठीक है। यहाँ पे कंपाउंड इंटरेस्ट नहीं है कि भाई इंटरेस्ट पर इंटरेस्ट लगेगा। तो अब मुझे आप बताइएगा कि अगर भाई समझो एक साल का कितना है पांच परसेंट, समझिएगा एक साल का कितना भाई पांच परसेंट, एक साल पांच परसेंट, तो चार साल का बीस परसेंट होगा। और बताओ भैया काय पेन चला रहे हो। देखो यहाँ पे अगर एक साल का पांच परसेंट है तो भैया चार साल के लिए क्या करें, चार से गुना करके राइट आंसर क्या मार दोगे बीस परसेंट, कोई दिक्कत है क्या नहीं है। कौन सा ऑप्शन है गाइस बीस परसेंट, ऑप्शन नंबर बी, कुछ भी नहीं करना है, ठीक है। अगर एक साल का पांच परसेंट तो चार साल का चार से गुना करके बीस परसेंट क्या करोगे, टिक करोगे। अगला सवाल आपके स्क्रीन पे ये रहा, ठीक, बिल्कुल भी फॉर्मूले से दूर जाकर बात करना सही हम, ठीक है। बोला कि दो हजार रुपये का पांच परसेंट छमाही है ना साधारण ब्याज की दर से साढ़े तीन वर्ष का ब्याज कितना होगा। हम बोले सिंपल सी बात समझिएगा सर, सिंपल इंटरेस्ट में छमाही वही चलते रहती है, बात समझा कि नहीं सर। छमाही क्या होती है, है ना, इसको थोड़ा समझा देते हैं। हम बोले समझा देते हैं, कोई बहुत बड़ी बात नहीं है, ठीक है। छमाही वगैरह क्या होती है बात हर छः छः महीने में, बात समझा कि नहीं। हम बोले हाँ सर समझ में आ गया, ठीक है। तो सर छः छः महीने में होगा, हम बोले ठीक है। तो मतलब छः महीने में पाँच परसेंट समझिएगा कितना हो गया, छः महीने में कितना पाँच परसेंट समझो। और साढ़े तीन साल में कितना छः छः महीना करके आएगा बता दोगे क्या? अरे सर वो तो बता ही देंगे। हम बोले कितना आ जाएगा बोलो, छह पंचे कितना हो जाएगा, देखो मतलब कितना आएगा साढ़े तीन साल में ना, तो सात बार आएगा देख लो, ठीक है। तो सात बार का मतलब देख लो कितना, सात पचे पैंतीस परसेंट, तो पैंतीस परसेंट आप देख लो ना भैया कि अगर छह महीना का पांच परसेंट है समझो, तो एक साल का कितना हो जाएगा बोलो सर कितना हो जाएगा दस परसेंट, तो साढ़े तीन का साढ़े तीन साल का कितना पैंतीस परसेंट, इससे भी निकाल सकते हो, ठीक है। तो सर यहाँ से अगर मान लीजिए ये सिक्स मंथ का दिया हुआ है, तुम लोग जैसे सोच सकते हो कोई दिक्कत नहीं है। तो सर ये दस परसेंट कितना का हो जाएगा सर, ये एक साल का हो जाएगा, ठीक है, एक साल का। सवाल बोला सर नहीं साढ़े तीन साल की बात करेंगे, तो साढ़े तीन साल से गुना कर दो, साढ़े तीन से दोनों तरफ गुना कर दोगे तो बात क्लियर हुआ कि नहीं। तो ये ओरल बच्चे बता सकता साढ़े तीन साल का जो सर अमाउंट होगा, ये इंटरेस्ट होगा वो कितना होगा सर पैंतीस परसेंट होगा। तो पैंतीस परसेंट डायरेक्ट निकाल दो जो तुम्हारा पैसा दिया हुआ, समझ में आया कि नहीं। सिंपल छह छह महीना करके सात बार जोड़ लो, या तो सीधा सीधा एक साल का निकाल के साढ़े तीन से गुना कर दो, मतलब हमको सीधा पैंतीस परसेंट चाहिए। मतलब किसका, तो इसका, तो पैंतीस गुना क्या कर दो बीस कर दो, देखो सात सौ आंसर आ गया, डायरेक्ट आ गया, ठीक है। अरे सर ये कैसे कर दिए, हम बोले अरे भैया परसेंटेज पढ़ा चुका हूँ, देख लो यहाँ पे कितना है तुम्हारा सात दो हजार, देखो बस पैंतीस परसेंट कैसा ये बात समझ आया कि नहीं? हम बोले हाँ सर आ गया। तो बोले दो हजार का पैंतीस परसेंट मतलब पैंतीस बटे कितना हो जाएगा बोलो सौ, डबल जीरो से डबल जीरो को लिपटा दो और पैंतीस गुने बीस कितना हो जाता है बोलो सात सौ। तो सर कितना हमें जो इंटरेस्ट मिलेगा कितना सात सौ रुपया। देखो ऑप्शन नंबर क्या है बी है। बात समझ आया क्या? तो इस तरीके से गाइस उम्दा तरीके से आप सवाल करिए तो मुझे लगता है कि आपको है ना समय थोड़ा बचत मिलेगा और ये समय को आप कहीं और जगह यूटिलाइज कर लोगे। ठीक, चलिए फटाफट से अगला सवाल आपकी स्क्रीन पर लाएंगे, उससे पहले आप इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए। ये रहा अगला सवाल। ठीक है सर, अगला सवाल क्या था देखते हैं। बहुत ही उम्दा खूबसूरत सवाल है। छह हजार रुपये पर छह परसेंट की वार्षिक दर से आठ माह का साधारण ब्याज एवं मिश्रधन कितना होगा। मैंने बार बार समझाया था कि हो सकता है आपको मंथ में देकर के आपको परेशान करेगा, लेकिन हम लोग बेसिक थ्योरी को नहीं भूले हैं। हम बोले सर बेसिक थ्योरी क्या था? हम बोले कभी भी कोई मंथ दिखे तो उसको ईयर में बदलने के लिए गाइस क्या करते हैं हम लोग बारह से डिवाइड करते हैं। ठीक है, तो सर बड़ा सिंपल, हमारे साधारण ब्याज निकल जाएगा। हम बोले दो तरीका है, तो फॉर्मूला लगा लो या तो सिंपल जो हम तरीका बोले उससे लगा लो। फॉर्मूला लगाओगे तो क्या हो जाएगा सर? कुछ नहीं sir, P R T upon hundred हम लोग पढ़े थे ना, हम बोले हम पढ़े तो थे आप। तो बोले सर देख लीजिए ये पैसा इतना रुपया पर क्या है, तो छह हजार क्या हो गया प्रिंसिपल हो गया। देख लीजिए एक बार सर छह हजार प्रिंसिपल हो गया। रेट, रेट दिया है कि नहीं? हम बोले हाँ सर दिया ना छः, तो छः बटे कितना हो जाएगा सौ। हम बोले बहुत बढ़िया सर, टाइम आठ मंथ है, लेकिन मंथ को बारह से डिवाइड करने मत भूलिएगा वरना दिक्कतें आएगी। सर दो चीज पूछा था, हम बोले सर मिश्र धन पूछा था, हम बोले मिश्र धन को हम लोग अच्छे समझते हैं क्या, मूलधन प्लस इंटरेस्ट। तो इंटरेस्ट तो निकाल ही लिया, हम देख लो कैसे निकलेगा सर बताओ। हम बोले देख लो यहाँ पे दो जीरो से दो जीरो काट दो, ठीक है, यहाँ से देख लो हो तेरे दिल में, चलो बारह पंचे साठ, देखो छह पंचे तीस का तीन छतिया क्या अठारह, ठीक है, कितना हो जाएगा छतिया, देखो लो यहाँ पे यार है ना, छह पंचे तीस और ऐसे आठ तिया चौबीस होता, सॉरी आठ तिया कितना होता चौबीस, टेबल गलत पढ़ दिए थे, ठीक है, ठीक है, आठ तिया चौबीस, ठीक है, तो ये हो जाएगा दो सौ चालीस। तो सर ये क्या हो जाएगा, हम बोले भैया सिंपल इंटरेस्ट होगा और क्या होगा, तो पहला ऑप्शन तो आ गया सिंपल इंटरेस्ट कितना हो गया सर दो सौ चालीस, देख लो कौन ऑप्शन में होगा, तो सिंपल इंटरेस्ट दो सौ चालीस कहाँ का दिया भैया, क्यों ऑप्शन दिया ये वाला, इसका मतलब हर दिन यही ऑप्शन होना चाहिए, लेकिन हाँ मिस्टर धन निकाल देता हूँ, मतलब अमाउंट निकाल देता हूँ। अमाउंट क्या होता है सर, प्रिंसिपल प्लस क्या होता है सिंपल इंटरेस्ट। देख लो अब सिंपल ए प्रिंसिपल है कितना तुम्हारा छह हजार, कितना छह हजार प्लस दो सौ चालीस, देख लो तो क्या हो जाएगा, देख लो सर बारह सौ कितना हो जाएगा चालीस, देख लो सर मिल गया कि नहीं मिल गया बोलो। तो जो आपका सिंपल इंटरेस्ट हो गया दो सौ चालीस हो गया और गाइस अमाउंट जो हो गया कितना हो गया सिक्स टू फोर जीरो। उम्मीद करते हैं कि ये बात आपको बहुत ही उम्दा तरीके से समझ आया होगा, क्योंकि याद रखिए गलतियां आप यही करोगे कि बारह से डिवाइड करना भूल जाओगे और अर्थ से अनर्थ हो जाएगा। ठीक, जल्दी से फटाफट से स्क्रीनशॉट लीजिए और इस अमानत को संभाल कर रखिए आप। ठीक, चलिए अगला सवाल आपके स्क्रीन पे गाइस ये रहा। ठीक, चलिए जल्दी से फटाफट से आगे बढ़ते हैं हम लोग। देखिए सवाल पढ़िए क्या है, खूबसूरत तरीके से इसको हम डील करते हैं, बहुत ही आसान सा क्वेश्चन है आपके स्क्रीन पे, फटाफट से देखिए क्या है जल्दी से।
क्या है, कितने वर्षों में पच्चीस हजार रुपये की एक, एक राशि पर 12.5% की दर से 1250 रुपये क्या है ना, देखो साधारण ब्याज मिलेगा। तो भैया सिंपल सा टाइम पूछा है, है ना, चाहो तो इस फॉर्मूले पे चिपका दो, नहीं तो ओरल सोच सकते हो, कोई दिक्कत की बात नहीं है। बस सोचना यही पड़ेगा कि भैया है ना 100 रुपये पर एक साल में मिलने वाली ब्याज को क्या बोलते हैं, इंटरेस्ट, तो इसको 100 बनाना पड़ेगा, तो हो सके आपको तकलीफ हो। सवाल क्या समझते हैं, बोला सर कितने वर्षों में पच्चीस हजार रुपये की एक राशि पर 12.5% की वार्षिक दर से 1250 रुपये का साधारण ब्याज प्राप्त होगा, मिलेगा, ठीक है। टाइम पूछा था, बहुत सिंपल सवाल है गाइस, है ना। इस फॉर्मूले पे क्या करते हैं आप लोग, प्लग इन करके चिपका देना, ठीक है। एस आई बराबर आपको पता है गाइस पी आर टी अपॉन क्या हो सकता है बोलो, 100 होगा। बात क्लियर हुआ क्या? हम बोले हाँ सर 100 क्लियर है। चलिए तो सर यहाँ पे 1250 से इसको लिख दीजिएगा सर, यहाँ पे लिख दिए हम लोग 1250 इंटरेस्ट मिलेगा किस पर, तो सर ये हो जाएगा हमारा 25,000 पर। तो यहाँ पे प्रिंसिपल के जगह पर क्या लिख देंगे हम लोग, 25,000। रेट है 12.5%, मतलब क्या हो जाएगा परसेंट के लिए नीचे क्या लिखिएगा 100, और टाइम कितना है गाइस आपका क्या है टी। आइए सर देखिएगा क्या होगा, होगा ये कि अगर ये पॉइंट को हटा देते हैं तो यहाँ पे एक जीरो और आ जाएगा, मतलब ये 3 जीरो और ये 3 जीरो कट जाएगा। क्लियर है क्या सर? ये 1200 मतलब 125 से ये कट जाएगा 10 बार में, और यहाँ से सीधा 25 बचेगा, मतलब टाइम बराबर जो होगा ये टाइम बराबर क्या होगा 10 बटे कितना 25 ईयर, ठीक है। कटा देंगे कितना हो जाएगा बोलो, 5 दूनी 10 और पच्चीस पच्चीस ईयर, ठीक है। तो 2 बटे 5 कोई ऑप्शन में नहीं है, मतलब ऑप्शन कहीं ना कहीं गलत होगा, ठीक है। ऑप्शन या तो गलत सेट हुआ होगा या तो ऑप्शन गलत होगा। ऑप्शन आपका क्या आंसर बिल्कुल सही है, 2 बटे 3 ईयर्स, ठीक है। चलिए ध्यान रखिएगा इस बात को, ठीक। ये गुमदा सवाल है। तो अगला सवाल आपके स्क्रीन पर लेते हैं, बिल्कुल ऑप्शन सही है, ये आंसर सही है, ऑप्शन में कोई मिस्टेक हो सकता है तो ऑप्शन उन्होंने गलत डाला होगा, ठीक है। चलिए बात करते हैं अगला सवाल, फटाफट से स्क्रीनशॉट ले लीजिएगा। चलिए अगला सवाल क्या बोलता है देखिएगा, एक व्यक्ति पच्चीस सौ रुपये उधार देता है और छह महीने बाद पच्चीस सौ पचास रुपये क्या करता है इकट्ठा करता है, तो प्रति वर्ष ब्याज की दर जिस पर क्या होगा, तो जिस पर उसने कितना पैसा उधार दिया होगा। बोले सिंपल सी बात है यार, मेरी बात समझना, सौ रुपये पर एक साल में मिलने वाली ब्याज को इंटरेस्ट बोलते हैं, बात खत्म है। हम बोले सर देखिए छह महीना आपको कितना ब्याज मिला, आप समझिएगा सर, समझिए यहाँ पे आप मुझे बताइएगा पच्चीस सौ रुपया रखे तो कितना हो जाएगा बोलो, पच्चीस सौ पचास हो गया, मतलब जो आपको जो ब्याज मिला समझिए, तो छह मंथ में कितना ब्याज मिला सर पचास रुपया, तो हम बोले एक साल में कितना मिलेगा बोलो, तो सर सौ रुपया मिलेगा। क्लियर हुआ कि नहीं, कितना मिला सौ रुपया, देख लो बात समझ आया कि हम बोले ठीक है। तो भैया सौ रुपया पर कितना मिलेगा, तो जैसे भी दिख रहा है हमको यहाँ पे पच्चीस से कटा सकते हो आप, कोई दिक्कत नहीं है। जब पच्चीस सौ पर हमको सौ रुपये पर चाहिए, समझ आया कि नहीं, हम बोले चलो ठीक है। यहाँ बात क्लियर हुआ कि नहीं कि सर एक साल में कितना मिलेगा सौ रुपया। अब देखो यहाँ पे देखिए फटाफट से पेन मत चलाइएगा, फॉर्मूला लगाने की जरूरत नहीं। पच्चीस सौ रुपये पर आपको एक साल में जो ब्याज मिलेगा वो कितना मिलेगा सर, वो सौ मिलेगा। हम बोले हम फॉर्मूला क्या आपको डेफिनेशन क्या पढ़ाया था, सौ रुपये पर एक साल में मिलने वाली ब्याज, तो सर इसको सौ कैसे बनाएंगे देख लो सर, इस पच्चीस से कटा दो ना इसको चार बार में, पच्चीस चौका सौ, यहाँ पे सौ बच गया कि नहीं देखो, तो सौ रुपये पर गाइज एक साल में आपको कितना रुपया इंटरेस्ट मिल रहा है सर, चार रुपया। इसका मतलब यही क्या हो जाएगा, रेट ऑफ इंटरेस्ट चार परसेंट। देख लो तो चार परसेंट कौन सा ऑप्शन है गाइज एक बार देख सकते हैं, चार परसेंट ऑप्शन नंबर सी। बात क्लियर हुआ क्या, डेफिनेशन देखिए, सौ रुपये पर एक साल में मिलने वाली ब्याज को क्या बोलते हैं हम लोग, रेट बोलते हैं। प्रिंसिपल को सौ बनाना याद रखिएगा, डन। चलिए अगला सवाल आपके स्क्रीन पे होगा, स्क्रीन पर बराबर से ले चुके होंगे उम्मीद करते हैं ऐसा, ठीक है। आइए हो गया क्या? बोला साधारण ब्याज की दर से है ना पांच वर्षों में बारह हजार पचास रुपये की राशि बढ़ करके कितना हो जाती है, पंद्रह हजार रुपये हो जाती है, तो ब्याज की दर क्या होगा? हम बोले बहुत ही उम्दा सवाल है, ठीक है, आप बड़ा आसानी से निकाल सकते हैं सिंपल से। साल कितना है, पांच, तो भी एक ही बात है यार, पांच साल में कितना ब्याज मिला, तो बात खत्म। देखिए कैसे निपटा देंगे अभी सवाल को, ओरल कर सकते हैं आप चाहे तो, परसेंटेज का इस्तेमाल करके आप यहाँ पे सवाल खत्म कर सकते थे। बताऊं, चलिए बताते हैं। देखिएगा बारह कितना हो गया, बारह हजार पांच सौ पे, ठीक है। देखिएगा सर पांच साल में, पांच साल में कितना इंटरेस्ट मिला आपको सर, इसमें घटा के बताइएगा। हम बोले हमको पच्चीस सौ दिख रहा है, आप लोग कितना दिख रहा है सर, ये हमको भी दिख रहा है पच्चीस सौ, ठीक है, पच्चीस सौ मिल रहा है। हम बोले बहुत बढ़िया। तो सर एक साल में कितना मिलेगा पहले देख लो आप, यहाँ पर दो काम कर सकते हो क्या, पहले तो ये पच्चीस से कटा दो इसको, क्योंकि हमको सौ बनाना है, याद रखिए प्रिंसिपल सौ बनाना है, सर पच्चीस से कटा दो। हम बोले कितना बार में कट जाएगा, ये बीस बार में कट जाएगा, डन हो गया कि नहीं, पच्चीस से कट जाएगा। हम बोले ठीक है, देखो यहाँ पे, तो यहाँ पे क्या बचा सौ, तो सौ रुपये में पांच साल में आपको कितना इंटरेस्ट मिल रहा है सर, बीस रुपया मिल रहा है। हम बोले आपको हम पांच साल थोड़ा बोले थे, डेफिनेशन में एक साल बोले थे कि सौ रुपये पर एक साल में कितना डेफिनेशन होगा। बोले अरे सर बड़ा आसान है, ये पांच को एक बनाने के लिए क्या करेंगे, पांच से कटा दो ना, तो पांच से कटा दो इसको चार बार में, बात खत्म हो गया सर। तो यहाँ पर समझो, तो सौ रुपये पर गए एक साल बना दिया कि नहीं, पांच को भी एक साल बना दिया, पांच से दोनों तरफ डिवाइड करके, तो सर सौ रुपये पर एक साल में कितना मिल रहा है, चार रुपया, मतलब रेट ऑफ इंटरेस्ट कितना हो जाएगा आपका, देख लीजिए सर रेट ऑफ इंटरेस्ट यही है चार परसेंट। कौन सा ऑप्शन है एक बार आप देख सकते हैं, कौन सा ऑप्शन है, सी। तो क्या बोला हमने, फॉर्मूले से दूर जाके हम लोग अलग ही दुनिया बसाएंगे, ठीक है। चलिए तो देख पा रहे परसेंटेज पढ़ने का तरीका किस तरीके से गाइज, आज पहली बार आपने इस तरह की सॉल्यूशन देख रहे होंगे यूट्यूब पे। उम्मीद करते हैं गाइज आप जितने भी बच्चे है ना CGSI की तैयारी कहीं भी कर रहे हैं, अगर कहीं पैसा दे भी चुके तब भी Mithun Sir का वीडियो जरूर देखिए मैथ्स में, मैं उम्मीद करता हूं आपके लिए बहुत बेनिफिट होगा, ठीक है, सिलेक्शन के साथ भी और सिलेक्शन के बाद भी, ठीक है। सर इसको फार्मूले से बना के बताइएगा। हम बोले फार्मूला फार्मूला क्या करते हो यार, क्या है क्या करते हो फार्मूला, तलाक दे दो फार्मूले को यार। चलो इधर आओ, चलो बताते हैं, तुम्हारी तुम्हारे दिल को हम क्या करना, चोट नहीं पहुंचाना चाहते हैं, ठीक है, वो जो फीलिंग है ना उसको जिंदा रखना चाहते हैं हम लोग। आइए बात करते हैं सर, फार्मूला देख लो, लेकिन फार्मूले का मतलब नहीं यार, मजा नहीं आता फार्मूले से। देखो हम तो कोई फार्मूला याद नहीं करते हैं सर। यहाँ पे देखिए ढाई हजार, यहाँ पे ढाई हजार लिखूंगा, समझ जाना भैया, ढाई हजार बढ़ गया है, मतलब सर पच्चीस सौ रुपये हमें इंटरेस्ट मिला। हम बोले बहुत बढ़िया सर, ये पैसा कितना जमा किए थे हम, बोले साढ़े बारह हजार। सर ये रेट आपको पता था? हम बोले अरे भैया वही तो पूछा था। हम बोले आर बटे सौ कर दीजिए, और टाइम सर कितना है? हम बोले पाँच साल, तो यहाँ पे पाँच लग दीजिए, बात है। तो ये क्या कट्टम कुट्टी नहीं कर दोगे क्या बोलो, है ना, कट्टम पिट्टी मचा दो यहाँ पे तुम लोग, ठीक है। कैसे मचेगा सर देख लो, दो जीरो से भैया दो जीरो कटा दो। हम बोले और क्या कटा दूं, हम बोले सुनो ये पच्चीस से ये ना दम तोड़ दिया कितना, पांच बार में, और ये पांच और ये पांच पच्चीस से कट जाएगा चार बार में, ये चार इधर मल्टीप्लाई हो जाएगा, तो आर बराबर कितना हो जाएगा बोलो चार परसेंट। बात क्लियर है? तो आप देख सकते हैं सर फार्मूला भी आपका क्या है, देख लो आंसर ला दिया, लेकिन क्या मतलब है यार समझो, ठीक है। ये जल्दी से स्क्रीनशॉट ले लीजिएगा। अगला सवाल गाइज आपके स्क्रीन पे ये रहा, एक और उम्दा सवाल देखिएगा, ये आ चुका है आपके स्क्रीन पे। बात क्या करते हैं देखिए यहाँ पे बोला एक निश्चित धनराशि दो वर्ष में 700 कितना हो जाता है बोलो, 704 रुपया हो जाती तब पांच वर्ष में 800 रुपया हो जाते, तो मूलधन क्या होगा। एकदम उम्दा, एकदम खूबसूरत सवाल, इसको इतना इंपॉर्टेंट है गाइस, इसको very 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 guys है ना, very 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 important करो इसको फटाफट से, बहुत इंपॉर्टेंट है, बहुत बार पूछा गया है, ठीक है, नहीं तो बहुत दिल को दर्द देगा सवाल छोड़ दोगे तो। सर ये हम बोले क्या, हम बोले जो पैसा बढ़कर हो जाती है गाइस उसी को हम लोग अमाउंट बोलते हैं, ठीक है। कुछ पैसे हमने आपको दिया और वो बढ़ करके इतना हो गया, तो सर जो बढ़कर होता है उसको हम लोग क्या बोलते हैं गाइस, अमाउंट। मतलब एक बात समझ आ गया सर, एक निश्चित धनराशि दो वर्ष में इतना रुपया हो जाती है, मतलब ये तो सर अमाउंट है। और अमाउंट का मतलब समझते हो क्या? हाँ सर समझते हैं ना सर, प्रिंसिपल प्लस इंटरेस्ट। हम बोले कितना साल का इंटरेस्ट, दो साल का। देखिए तो ये बड़ा आसानी भाषा में बता दूंगा। देखिए यहाँ पे सर प्रिंसिपल प्लस दो साल का सिंपल इंटरेस्ट अगर यहाँ पर हम जोड़ देंगे तो ये कितना हो जाएगा बोलो, सात सौ चार रुपया हो जाएगा। कितना हो जाएगा, प्रिंसिपल प्लस दो सौ का सिंपल इंटरेस्ट जोड़ देंगे चार सात सौ कितना हो जाएगा, चार। यहाँ पे देखिएगा ये पांच साल में कितना हो जाता है, आठ सौ। समझिएगा प्रिंसिपल प्लस पांच साल का सिंपल इंटरेस्ट जो होगा गाइस वो क्या हो जाएगा समझिएगा, वो हो जाएगा कितना, आठ सौ रुपया। बात समझ आया कि नहीं? हम बोले हाँ आ गया समझ में। चलो घटाते देखो यहाँ पे घटा दूं, हम बोले हाँ घटाएंगे तो क्या होगा देख लीजिएगा, से पी से पी को कैंसिल कर दिए, देखो पांच साल का सिंपल इंटरेस्ट में दो साल का सिंपल इंटरेस्ट घट जाएगा तो क्या बचेगा, तीन का तीन साल का सिंपल इंटरेस्ट। कई बच्चा बोला सर माइनस क्यों नहीं लगाया, उसके लिए हम बेचैन हैं। हम बोले क्यों बेचैन है भैया, यहाँ भी माइनस आएगा यहाँ भी आएगा तो खत्म हो जाएगा। बात समझा कि नहीं? ठीक है सर, यहाँ आठ सौ में सात सौ चार जाएगा तो क्या बचेगा, हम बोले छियानवे बचेगा। तो सुन लो ध्यान से सर, तीन साल का सिंपल इंटरेस्ट कितना हो गया, हम बोले छियानवे, एक साल का कितना होगा सर, तीन से इसको निपटाइए ना, हम बोले बत्तीस दिया था क्या, छियानवे, ठीक है। तो सर यहाँ से सिंपल इंटरेस्ट क्या हो जाता है गाइस बोलो, छह सिंपल इंटरेस्ट क्या हो जाएगा हमारा बत्तीस, ठीक है। उम्मीद करते हैं आपको टेबल याद होगा, बत्तीस का टेबल याद होगा आपको, है ना। तो टेबल तो याद ही करना पड़ेगा यार उसमें, और खास करके जो ऑफलाइन क्लास में अनुभव किया हूँ, टेबल उन बच्चे को खास करके आप लोग है ना जो इंग्लिश मीडियम वाले बच्चे पढ़ के आते हैं उन लोगों को बहुत दिक्कत होता है टेबल याद करने, उसको बारह का टेबल पढ़ दो तो क्या होता है उसको समझ नहीं आता सर बारह टेबल कैसे पढ़े, ठीक है। हम लोग को भैया बचपन में समझ लो टीचर दौड़ा दौड़ा के मारता था, ऐसे ऐसे जगह पर मारता था कि हम उसको ना बता सकते हैं ना दिखा सकते हैं, इसलिए हम लोग को टेबल याद है सब, समझ कि नहीं। तो उम्मीद करते हैं कि तुम लोग टेबल याद कर लोगे, ज़्यादा बेटर होगा, ठीक है। तो एक साल का सिंपल इंटरेस्ट कितना हो गया बत्तीस, हम बोले खत्म, प्रिंसिपल तुरंत आ जाएगा। मूलधन ही तो पूछा था, हम बोले क्या यहाँ पे रख दो चाहे यहाँ रख दो तुम्हारा मन, हम बोले यहाँ रख देते हैं, चलो देखो यहाँ पे, देख लो यहाँ पे सर एक साल का बत्तीस तो दो साल का कितना होगा चौंसठ, तो देख लो बाबा प्रिंसिपल प्लस दो गुने कितना हो जाएगा बत्तीस, एक साल का बत्तीस है दो साल का कितना चौंसठ, और घटा दो सात सौ कितना चार में, तो प्रिंसिपल तो तुम्हें आ ही गया भैया। कैसे, प्रिंसिपल बराबर सात सौ चार माइनस हो जाएगा कितना चौंसठ, चार चार कम कर दो तो सर ये प्रिंसिपल हो जाएगा कितना छः सौ चालीस। तो देख लो कौन सा आंसर है भैया, एकदम आसान सा भाषा है, छः सौ चालीस कहाँ पर है, ऑप्शन नंबर डी। देख लो ऑप्शन में टिक करो और आगे बढ़ो जल्दी से फटाफट से इसका स्क्रीनशॉट लीजिएगा गाइज। अगला सवाल आपकी स्क्रीन पे ये रहा, देख लो, क्लियर है क्या। एक और सवाल आपकी स्क्रीन पे दिख चुका है गाइज, एक बहुत ही उम्दा और खूबसूरत सवाल है। पता नहीं इस तरह सवालों को आप लोग कैसे, क्या एक्स क्या वाई क्या जेड क्या क्या नहीं मान लेते तुम लोग, लेकिन कुछ मानना नहीं है, ये हम बोलते हैं, ठीक है। जो तरीका हम लगा रहे हैं वो तरीका लगाओ, किसी बुक से गलत नहीं हो सकता, मेरा चैलेंज है, ठीक है।
सर क्या होगा? बोला एक व्यक्ति अपनी पूंजी का एक थर्ड भाग सात परसेंट के ब्याज पर, ठीक है, वन फोर्थ भाग आठ परसेंट के ब्याज पर और शेष भाग को दस परसेंट के ब्याज पर लगाया। यदि उसकी वार्षिक जो है सो आय कितना था, बोलो इतना था। हम बोले खत्म। हम बोले हमारे दिमाग में एक ही बात चल रहा कि बेटा हमने टोटल सौ रुपया तुमको लगा के दिया, कितना लगा के दिया, सौ रुपया, ठीक। चलिए कुछ नहीं करना है, हम बोले टोटल जो है सो सिंपल इंटरेस्ट कितना हो जाएगा, एक बार तुम्हारे सामने क्या करना, नजरों के सामने मैं बना देता हूँ। बोला वन थर्ड, हम बोले वन थर्ड सर सात परसेंट इंटरेस्ट का मतलब सात रुपया मिलेगा, क्योंकि हमारे दिमाग में पहले से चल चुका है कि सर हमने प्रिंसिपल को सौ माना है, तो सौ का सात परसेंट का मतलब सात रुपया होता है। तो सर वन थर्ड ऑफ कितना, सेवन प्लस देखो यहाँ पे कितना सर आगे one fourth of one by eight, देख लो वन फोर्थ ऑफ एट, ठीक है। और रिमेनिंग कैसे निकलेगा, आप तमाम बच्चे बोलना चाहूँगा रिमेनिंग पार्ट पर विशेष तौर पर फोकस करिएगा, वरना यही वो यही वो पोर्शन है एरर जोन जहाँ पे आप गलत कर जाते हो। सर रिमेनिंग पोर्शन कैसे निकालते हैं बताओगे? हम बोले सुन लो, एक में घटाना है, हम बोले किसको, हम बोले जितने पोर्शन को दिया हुआ उसको सर वन बाई थर्ड और वन बाई फोर दिया, हम बोले इसको दोनों को जोड़ करके और वन में घटा देना, वो आपका रिमाइंडर निकलेगा, कभी गलतियां नहीं होगा। सर ठीक है सर, ये वन थर्ड दिया हुआ है और ये वन फोर्थ दिया सर, इसको जोड़ करके घटा दे, हम बोले घटा दो, तो चार और तीन सात, सात बटे बारह मतलब वन माइनस कितना हो जाएगा सात बटे बारह, घटा देना तो कितना बचेगा पाँच बटे बारह। तो जो रिमेनिंग जो बात बोला था ना इन्होंने कहा पे शेष भाग, तो शेष भाग कितना हो जाएगा पाँच बटे बारह। कैसे आया बात समझ आया क्या सबको? ठीक है सर आइए, तो पाँच बटे बारह और इसको कितने गुना करोगे आप लोग दस से, ठीक है, ये हमारा हो जाएगा क्या सिंपल इंटरेस्ट, ठीक है। चलिए इसको पहले एक बार हम लोग उम्दे तरीके से सॉल्व कर लेते हैं। सर सॉल्व कैसे करें, हम बोले सबका एलसीएम चाहो ले सकते हो, बारह आप चाहो तो ले सकते हो, नहीं तो मत लो, ठीक है, बारह ले ले। हम बोले हाँ सर, तीन से डिवाइड करो चार बार में, यहाँ पे सात ऑलरेडी है तो सच्चो कितना हो जाएगा अट्ठाईस। ये बात थोड़ा सा जल्दी क्या करना आप लोग कॉपी में छाप लेना, बात समझा, ठीक है सर। चार से डिवाइड करो तीन बार में सर ये आठ गुने तीन कितना होता है, हम बोले चौबीस होता है, ठीक है, अट्ठाईस ये चौबीस, ठीक है, ये बारह का बारह, पाँच गुने दस पचास, ठीक। अब देखिएगा सच्चो अट्ठाईस और चौबीस कितना होता है बताओ, बावन, बावन और पचास कितना होता है सर, एक ही बार में लिख रहा हूँ, रुक जाओ तुम लोग इतना परेशान मत करो, डायरेक्ट लिख रहा हूँ एक सौ दो बटे बारह, ठीक है सर, इसको और छोटा कर दे, हम बोले कर दो, तो हो जाएगा फिफ्टी वन बाई कितना छः। हम बोले हमारा कमाई कितना है, हम बोले फिफ्टी वन बाई कितना छः। सब बोला नहीं सर हमारे कमाई इतना नहीं है, हम बोले तुम्हारा कमाई कितना है बता दो, ठीक। आओ इधर देखो इधर, हम बोल रहे यार हमारा कमाई फिफ्टी वन बाई कितना है सिक्स। सवाल बोला नहीं नहीं इतना नहीं है, हम बोले क्या है तुम्हारा कमाई बताओ, बोला सर फाइव सिक्स वन। हम बोले वो वेरी गुड, आओ चिपका दो यहाँ पर। हम बोले भैया मेरा इतना का मान तुम्हारा फाइव सिक्स वन है, टेबल आता है कि नहीं इक्यावन का? सर इक्यावन का टेबल आ गया सर, ग्यारह बार में कट गया, ये एक ये छह नीचे क्या करो उधर जाके चिपक जाएगा ये, ठीक। तो सर यहाँ से एक का जो मान होगा भैया ग्यारह गुने छह कितना होता है, देखो ग्यारह गुने छह का मतलब होता है सर छियासठ है, मतलब हम एक का मान बाबू निकाल चुके हैं। हम बोले एक का मान कितना निकाला छियासठ है, तो अब एक का नहीं हमको प्रिंसिपल चाहिए, प्रिंसिपल तो प्रिंसिपल तो हम लोग सौ मानते भैया, तो दो जीरो इधर चिपका देना और दो जीरो इधर चिपका देना, तो छियासठ पर जाकर दो जीरो चिपका देंगे, तो उम्मीद करते हैं तुम लोग आंसर क्या मार देगा बोलो सिक्सटी सिक्स हंड्रेड है कि नहीं, कहीं ऑप्शन में दिख रहा है यहाँ पे देख लो चमचमाता हुआ दिख रहा है, क्लियर हुआ कि नहीं। तो इस तरह से गाइज हम लोग क्या कर सकते हैं, सौ मान करके पूरी दुनिया को क्या कर सकते हैं, बसा सकते हैं, ठीक है। जल्दी से फटाफट से स्क्रीनशॉट लीजिएगा, अगला सवाल आपके स्क्रीन पे आने के लिए बेकरार है, ये रहा देख लो, ठीक है।
चलिए बात करते हैं, ठीक, जल्दी से, और उम्मीद करते हैं कि आज आप थोड़ा सा नोट्स वगैरह बना रहे होंगे, और बनाने जरूर है ना, खास करके तुम रूममेट के सामने जरूर पढ़ना बेटा, है ना। जो रूममेट तुमको कभी कभी ऐसा डिमोटिवेट करता है, भैया छोड़ दे यार, हो गया ऐसा ही हो गया, एज हो गया, बाल दाढ़ी पक उग गया, ठीक है। तो जब ऐसे बोल दे तो तुम लोग बस है ना उसको एक ही बात बोल देना बेटा तुम लोग, है ना। कई बार देखते हैं हमारे आसपास बच्चे रहते हैं बहुत डिमोटिवेट रहते हैं, ठीक है, ठीक। तो उसको जल्दी से बोल देना कि बेटा सब्र रख, कि सब्र रख तैयारी जारी है, सब्र रख तैयारी जारी है, समय खुद आएगा और बोलेगा कि अब तुम्हारी बारी है, ठीक है। चलिए आगे बात करते हैं, तो हमारी बारी आएगी गाइस, याद रखिएगा इस बात को, ठीक। चलिए अगला सवाल, कितने समय में तीन परसेंट वार्षिक दर से आठ हजार रुपये का साधारण ब्याज उतना ही समय में जितना कि चार परसेंट वार्षिक ब्याज की दर से छह हजार रुपये पर साधारण ब्याज पांच वर्ष में होगा। हम बोले कुछ नहीं है सवाल में दम नहीं है भैया, ये तो दो वाला देखो, दो बोला कि देखो पहले जितना सिंपल इंटरेस्ट होगा उतना ही सिंपल इंटरेस्ट दूसरी बार होगा, ठीक है। हम बोले ठीक है भैया कोई दिक्कत नहीं है। फॉर्मूला जानते हो? हम बोले हाँ, P R T upon hundred, P R T upon hundred, ठीक है। आओ बात करते हैं, इधर आओ, इधर आओ, ठीक है, आओ सर। यहाँ पे सिंपल इंटरेस्ट फार्मूला बोले, यहाँ पे क्या बोला, पहले आठ हजार बोला, हम बोले यहाँ पे प्रिंसिपल के यहाँ पे क्या रख देंगे हम लोग आठ हजार, ठीक है, आठ एक जीरो चिपका दो, ठीक है। सर ये रेट कितना है तीन परसेंट, तीन बटे बोलो सौ। सर ये बोला कितना साल में, बोले तीस साल में, तीस साल में ये बराबर होगा। हम बोले किसका, बोले सुनो, तो बोला सर बराबर कब होगा, बोले बताओ कब होगा। बोला सर कि जब हमारा कितना हो जाएगा, देखो टाइम यहाँ पे देख लो, यहाँ पे पांच साल टाइम रहेगा, देख लो यहाँ पे लिख दिया हुआ है, कहीं इंग्लिश में कोई छूट तो नहीं गया है, ठीक है। Will be as the simple interest of four percent कितना दिन के लिए, देख लो है ना, इन इन लिख लो यहाँ पे in five years, in five years, समझा कि नहीं, हिंदी वाले बच्चे समझ लो, हिंदी में बिल्कुल सही है, ठीक है। कि चार प्रतिशत वार्षिक दर से छह हजार पर पांच साल में कितना होगा। हम बोले यहाँ पे देखो प्रिंसिपल कितना दिया तुम्हारा छह हजार, सर रेट कितना दिया, बोले चार परसेंट, चार बटे कितना सौ, और ये टाइम कितना दिया है पांच। पहले तो तुम एक काम कर लेना, हम बोले क्या, हम बोले जिसको घर भेजना घर भेज दो, मतलब लिपटाना लिपटा दो, कट्टम पिट्टी मचा दो, ठीक है। तीन जीरो से तीन जीरो को यहाँ से क्या करो लिपटा दो, हम बोले लिपटा दिए सर। हम बोले देखो यहाँ पे चार से कटा दे, हम बोले हाँ कितना बार में, दो बार में, हम बोले ठीक है सर। अब देख लो अब यहाँ पर क्या सर ये तीन और दूनी छः से छः को घर भेज दो, टी बराबर कितना हो जाएगा पाँच साल, ये भी पाँच साल आ रहा है क्या है, टी बराबर पाँच साल आ रहा है देखो, ठीक है, ऐसे कैसे आ रहा है देखो यहाँ पे आठ तिया चौबीस, अच्छा हाँ ठीक तो है, क्योंकि आठ तिया चौबीस और छः चौका चौबीस, पाँच साल आपका आंसर आ गया। देख लो कहाँ पे आंसर, ऑप्शन कौन सा है, ऑप्शन नंबर कौन सा आपका सी है। बात क्लियर हुआ कि नहीं? तो सर वही बोला था कि दोनों के सिंपल इंटरेस्ट बराबर है, तो अब निकाल दिए बराबर करके, ठीक। चलिए जल्दी से अगला सवाल निकालेंगे, जल्दी से इसको लिख लीजिए फटाफट से। अगला सवाल आपके स्क्रीन पे ये रहा, ठीक है, आइए ये रहा आपका अगला सवाल। क्या सर देखिएगा, हम बोले क्या है देख लीजिएगा, बहुत सिंपल एकदम आसान सा सवाल है। बोला कि एक एक राशि साधारण ब्याज पर दो वर्ष के लिए एक निश्चित दर पर उधार दी गई, अगर उसे इसे तीन परसेंट अधिक पर उधार दिया गया होता तो तीन सौ रुपया क्या करता अधिक और ब्याज मतलब मिलता हमको, तो मूलधन क्या होगा। मतलब सर सिंपल भाषा में समझाइए ना, हम बोले समझाऊं सिंपल भाषा में, सुनो तुमने कुछ पैसे को किसी को उधार दिया, कितने रुपया दिया सर हमको नहीं पता, किस रेट पर दिया वो भी नहीं पता, सर कितना मिलेगा वापस नहीं पता, बट बोला कि जो भी रेट पर तुम दिया होगा, अगर हम तीन परसेंट और बढ़ाकर रेट देते तो हमको जितना पैसा इंटरेस्ट के तौर पे मिलता उससे तीन सौ रुपया हमें ज्यादा मिलता। हम बोला अरे यार ऐसे सवाल के लिए फॉर्मूले खोजेंगे ना, आओ इधर। हमारे दिमाग में चलते रहता बेटा हमने सौ रुपया सबको उधार दिया, ठीक है। चलो हमने बोला समझो ध्यान से, अगर मान लो समझो कि अगर तीन परसेंट अधिक दिए होते, अधिक रेट पर दिए होते, समझो अगर हम लोग यहाँ पर समझिएगा क्या कि देखो यहाँ पे थ्री परसेंट मोर का क्या मतलब समझते हो? हम बोले सर थ्री परसेंट मोर का मतलब ये समझते हैं कि भैया अगर हम सौ रुपया किसी को देंगे तो यहाँ पर हमको एक साल में जो है सो तीन रुपया अधिक मिलेगा, थ्री रुपीज मोर, समझा कि नहीं? थ्री रुपीज हमको क्या मिलेगा, अधिक मिलेगा, क्योंकि हम तो बेट मन में हम लोग ठान चुके हैं सौ रुपया दिए हैं। हम बोले बहुत बढ़िया, हम बोले ठीक है भैया चलो। सवाल बोला नहीं सर एक साल की नहीं बात कर रहा है सर, हम तो एक साल के सवाल बोला नहीं सर दो साल। हम बोले दो साल, चलो बोल देते फट से। तो सर सौ रुपया में दो साल में कितना रुपया ज्यादा मिलेगा? हम बोले एक साल में कितना मिलेगा तीन, तो दो साल में कितना मिलेगा छह रुपया मिलेगा। हम बोले ठीक है छह रुपया मोर। सवाल बोला नहीं सर छह रुपया नहीं मिलेगा। हम बोले कितना मिलेगा बता दो। तो बोले सवाल बोला सर तीन सौ रुपया ज्यादा मिलेगा। हम बोले हमारा छह तुम्हारे तीन सौ के बराबर, समझा क्या? हम बोले हाँ सर समझ गए। तो हमारा छह का मान जब तीन सौ तो एक का मान कितना हो जाएगा सर छप्पन छः तीस, मतलब एक का मान हो जाएगा पचास। तो भैया दो जीरो इधर चिपका दो सौ बनाने के लिए, क्योंकि हमको मूलधन पूछा गया था, मूलधन तो सौ मानते हैं, तो दो जीरो इधर चिपका दिए खट से और दो जीरो इधर से चिपका दिए खट से, ठीक है। तो कितना हो जाएगा पांच हजार, मतलब हम कितना पैसा दिए होंगे उधार तुमको पांच हजार। देख पा रहे हो कि नहीं? कोई फॉर्मूले यहाँ पे है क्या? नहीं सर नहीं है। इसलिए गाइस कोई भी सवाल को बिना फॉर्मूले से सोचो तो ज्यादा मजा आएगा, समझा क्या? चलो ठीक है, जल्दी से स्क्रीनशॉट ले लीजिए, वीडियो को बार बार देखिए, पोज करके देखिए अगर दिक्कत हो तो, ठीक है। चलिए अगला सवाल आपके स्क्रीन पे ये रहा, ठीक है। एक उम्दा सा सवाल है गाइस, देखते हैं सवाल को क्या किस तरह से हम बना पाएंगे। सवाल बोला कि देखिए मोहन कुछ राशि 9% के ब्याज पर और उतना ही राशि 10% के साधारण ब्याज पर दो वर्ष के लिए देता है, ठीक है। उसे अगर 760 रुपया ब्याज के रूप में प्राप्त हुआ तो प्रत्येक किधन प्रत्येक दर पर कितनी राशि दी गई थी। अरे सिंपल बात है भैया, हम अपनी एक्स को दे दिए, हम अपनी मान लो वाई को कुछ रुपया दे दिए, ठीक है। अब सोचो क्या होगा, देखो समझ लो बात। बोला सर देखो हम मान लो अपनी एक्स को नौ परसेंट पर दिए, प्रेजेंट वाली को हम दस परसेंट पर दिए, बात समझा क्या? हम बोले हाँ समझ गए सर। और दोनों को दो दो साल के लिए दिए हैं, ठीक है, और दोनों मिला करके हमको इंटरेस्ट कितना दिया सात सौ साठ रुपये, समझा? हम बोले ठीक है। हम बोले हम तो समझते हैं भैया सौ सौ रुपया ही दिए हैं, सौ से मोहब्बत हो गया भैया, समझो इस बात को, ठीक। आओ सर तो टोटल इंटरेस्ट कितना होगा? हम बोले टोटल सिंपल इंटरेस्ट कितना होगा? हम बोले सुन लो बेटा नौ रुपया, हम बोले नौ परसेंट दर का मतलब है कि साल में हमको वो नौ रुपया देगी, ठीक है। चलो सर दो साल में कितना देगी, नौ गुने दो प्लस हमारी प्रेजेंट वाली दस परसेंट का मतलब एक साल में दस देगी, लेकिन दो साल में कितना देगी बीस, तो ये दस गुने बीस, नौ गुने दो अठारह, अठारह और बीस कितना होता है अड़तीस। हम बोले भैया हमको तो दोनों मिलकर के कितना पैसा देने वाली है बोलो अड़तीस रुपया। सवाल ना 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 सात सौ साठ। हम बोले हमारा अड़तीस का मान ही तुम्हारा कितने बराबर बराबर से बताओ। हम बोले यही हमारा कितने बराबर है, सात सौ साठ है। अड़तीस दूनी कितना होता है तो छिहत्तर, तो एक का मान कितना होगा बेटा दो मतलब जीरो, ठीक है। एक का मान कितना हो जाएगा बीस। हमको चाहिए कितना सौ, क्योंकि हम सौ सौ रुपया दिए थे। जब तक सौ रुपया नहीं देते तो नौ परसेंट का मतलब नौ नहीं होता बेटा, समझा। तो दो जीरो इधर चिपका दो और दो जीरो इधर भी चिपका दो, समझा। तो जीरो चिपकाना और जीरो हटाना ही अर्थमेटिक का नाम है। बात क्लियर हुआ? तो दो हजार, दो दो हजार रुपया क्या किया था तुम लोगों ने दिया था। ऑप्शन नंबर कौन सा है गाइज, बी। बात समझा क्या? जल्दी से टिक करते हैं, आगे बढ़ते हैं और स्क्रीनशॉट ले लिए होंगे, उम्मीद करते हैं, ठीक है। अगला सवाल गाइज आपके स्क्रीन पे ये रहा, ठीक है। चलिए सवाल क्या सर, हम बोले बहुत अच्छा है, इंस्टॉलमेंट का सवाल करा दूं, देख लो, क्योंकि जनरली क्या प्रीलिम्स में इंस्टॉलमेंट का सवाल आते नहीं है, लेकिन इंस्टॉलमेंट में पढ़ा रहा हूं बिना फॉर्मूले का। अगर आप लोगों से कोई अगर फॉर्मूला पढ़ा है तो जल्दी से इसको क्या करो गाइस, पॉकेट में डाल के डिलीट मार दो, ठीक। आओ क्या क्या है सर, हम बोले सुनो, तुम उधार लिए हो, कितना उधार सर, आठ सौ अड़तालीस रुपये का राशि उधार लिए हो और तुम सामने वाले को प्रॉमिस किए हो। क्या प्रॉमिस किए भैया? कि सर चार परसेंट की प्रतिवार्षिक दर पर जो है सो मैं आपको चार साल में समान चार किस्तों में चुका दूंगा, ठीक है। समान क्या बोला ना, क्या करे, चार साल में चार बराबर किस्तों में चुका दूंगा। तो सर बताइए पड़ती है कितने कितने रुपए का किस्त दोगे? हम बोले सुन लो हमारा तरीका सॉल्व करने का, हम जबरदस्ती मान लेते हैं भैया सौ, सौ के बिना नींद नहीं आती, ठीक है। तो सर मान लीजिए कि पहले साल में हमने सौ रुपया दिया, आप समझो भैया रेट कितना है चार परसेंट, मतलब दूसरा साल में हमने एक सौ चार रुपया दिया होगा, चार जोड़ देना, पांच परसेंट होता है एक सौ पांच लिखते, ठीक है। तीसरा साल में फिर चार जोड़ देना, तो तीसरा साल में हम एक सौ आठ रुपया दिए। सर एक और साल बच गया, चार साल बोला, हम बोले चार और जोड़ दो सर, इसका मतलब सर हमने पता है क्या चौथा साल में एक सौ बारह रुपया दिए होंगे। हम बोले टोटल कर चुक गया, हम बोला कर चुका दिए तुम्हारा हम। चार परसेंट का मतलब सौ, एक सौ चार, एक सौ आठ, एक सौ बारह, पांच परसेंट होता तो क्या करते सर, हम बोले सौ, एक सौ पांच, एक सौ दस, एक सौ पंद्रह। बात समझा? हम बोले हाँ टोटल कर चुका दिया। हम बोले रुको हम बता रहा हूँ, बारह आठ बीस और चार चौबीस। हम बोले भैया हम टोटल तुम्हारा चार सौ चौबीस रुपया कर्ज लिए थे और चुकता कर दिए, हिसाब किताब क्लियर। सवाल बोला बेटा चार सौ चौबीस रुपया नहीं लिया था। हम बोले कितना लिए थे भैया? तो बोला सर देखो हम आठ सौ अड़तालीस रुपया दिए थे। हम बोले हमारा जो है सो चार सौ चौबीस का मान ही तुम्हारे कितने बराबर है, आठ सौ अड़तालीस के बराबर। तो सर अच्छा ये कटा देंगे, हम बोले हाँ, तो एक का मान कितना हो जाएगा दो, और हम लोग तो इंस्टॉलमेंट को सौ मान के चल रहे थे भैया, तो दो जीरो आप इधर चिपका देना और दो जीरो तुम इधर चिपका देना, तो मतलब दो दो सौ रुपया तुम क्या किया होगा, इंस्टॉलमेंट दे करके तुम अपना कर्ज को चुकता कर दिया होगा। बात क्लियर है क्या? चलिए तो जल्दी से फटाफट से आगे बढ़िए। कई बच्चे ये लग रहा होगा सर हम तो कर्ज तो लिए, देखो मैं बता रहा हूं तुम्हारा सवाल क्या होगा, हमको पता ऑफलाइन बच्चे क्या पूछते थे हमसे, सर हमने कर्ज तो लिया है सर आठ सौ अड़तालीस रुपया, हम तो दो दो सौ रुपया करके चुकाएंगे, हम आठ ही सौ रुपया चुकाएंगे, अड़तालीस रुपया कौन चुका देगा? तो ये तुम लोग कमेंट बॉक्स में कमेंट करना कि तुम्हें कितना आता है, है ना, सिंपल इंटरेस्ट, ठीक है। बता देना कमेंट बॉक्स में सर इसका कारण क्या हो सकता है, बट हम चुके हैं आंसर बिल्कुल सही है, ठीक है, आंसर बिल्कुल सही है। इसी से क्या कर सकते हैं, हमारा आंसर दो दो सौ रुपया है, क्यों, इसका रीजन तुम लोग कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हो। चलिए उम्मीद करते हैं यहाँ तक गाइस उम्दा सा आपको सेशन रहा होगा, सिंपल इंटरेस्ट की जो कहानी है वो आपको समझ में आया होगा, ठीक है।
आइए अब हम लोग थोड़ा सा बात कर लें क्या compound interest. Sir compound interest क्या होती है, एक बार जरूर हम आपसे बात करना चाहेंगे। कंपाउंड इंटरेस्ट को हम लोग थोड़ा सा बेहतरीन तरीके से बात करेंगे। सर कंपाउंड इंटरेस्ट को थोड़ा समझना होगा। पहले तो आपको एक छोटी सी हम कहानी सुना देता हूं ताकि आपको ये समझ में आए कि सिंपल इंटरेस्ट और कंपाउंड इंटरेस्ट में अंतर क्या होता है। आप में ज़्यादातर बच्चे तो अंतर ही नहीं समझ में आता भाई क्या सवाल बनाओगे आप, समझे। चलिए आइए फटाफट से एक कहानी बता रहा हूँ, ध्यान सुनिएगा। मान लो आप में से आप मान लो बिजनेस करना चाहते हो, पैसे नहीं है आपके पास, बिजनेस करना चाहते पैसे नहीं है। आप गांव में गए, किसी व्यक्ति पास उधार ले लिए दस हजार रुपया, समझना जो बताना चाह रहा हूँ कहानी, दस हजार रुपया क्या उधार ले लिए, बहुत बढ़िया। गांव वाला बोला बेटा देखो हम दस परसेंट के रेट पे उधार देते हैं, उधार देना ही हमारा क्या बिजनेस है, ठीक है। हम बोला ठीक है अंकल चलो दे दो, तुम्हारा चुकता कर देंगे हम, तो क्या करोगे, दस परसेंट हर साल में देना पड़ेगा। हम बोले ठीक है, समझिएगा। तो सर दस हजार का दस परसेंट कितना होता है? हम बोले दस परसेंट निकालने के लिए कोई बच्चा पेन नहीं चलाओगे, मैंने ये बात आपको पहले बता के रखा परसेंटेज के वीडियो में। क्या किसी न, किसी भी डिजिट के नंबर का एक डिजिट के बाद पॉइंट चिपका देना, मतलब इस सर दस हजार का दस परसेंट होगा एक हजार, मतलब एक साल के बाद तुमने क्या किया होगा, उसको एक हजार रुपये इंटरेस्ट लौटा करके दे दिया होगा। फिर एक साल हुआ, फिर आपने क्या किया बेटा, सौ रुपया या हजार रुपया उसको इंटरेस्ट क्या कर दिया होगा, लौटा के दे दिया होगा, ठीक है। तो भैया ठीक है, आप टाइम पर उसको इंटरेस्ट लौटा देते जा रहे हैं, कोई दिक्कत नहीं है, पैसा रखो उसका कोई दिक्कत नहीं है। सर तीसरा साल हुआ तो हमने उसको दे दिया हजार रुपया, हमारा बड़ा अच्छा से सब कुछ चल रहा था भैया। जब चौथा साल आया गाइस तो हमको मेरे पास पैसे देने के लिए नहीं था, तो हमने उससे बोला कि भैया देखो हर साल तो तुमको हम दे ही रहे थे, हम बोले हाँ, इस बार तुमको हम नहीं दे पाएंगे। तो भैया कैसे होगा? तो बोला भैया नहीं दे पाओगे तो हमारा बिजनेस डूब जाएगा। तो हम बोले भैया दे देंगे ना, अगले साल तुमको हम दो हजार एक ही बार में दे देंगे, बात खत्म हुआ। हम बोले अच्छा। उन्होंने बोला नहीं बेटा ऐसा हमारा बिजनेस डूब जाएगा। बोला कैसे? हम बोले भाई कैसे डूब जाएगा बताओ तो। बोला सुनो कैसे डूब जाएगा समझाएंगे। बोला बिजनेस हम उधार देना ही हमारा क्या बिजनेस है, तुम जो मुझे हजार रुपया ला करके देते हो ना वो हम तुरंत रखेंगे नहीं, वो हर तो हमारे पास कोई तीसरा व्यक्ति बैठा हुआ है उसको हम दस परसेंट के दर पर क्या करेंगे गाइस, हम उधार दे देंगे। और एक हजार का दस परसेंट का मतलब सौ रुपया, तो अगले साल वो हमको सौ रुपया ला करके एक्स्ट्रा देगा, मतलब टोटल टोटल वापस लौटा के देगा ग्यारह सौ रुपया देगा। और तुम हमको कितने देने की बात कर रहे हो, हजार रुपया। तो ये सौ रुपया हमको नुकसान नहीं हुआ है क्या बोलो? अगर हम समझो अगर हजार रुपया पर मुझे सौ रुपया का नुकसान हुआ तो हम तो लाखों करोड़ रुपया लगाए तो हमारा तो बिजनेस डूब जाएगा कि नहीं बताओ? हम बोला हाँ यार। तो बोला भैया एक काम कर सकते हैं तुम्हारे लिए। हम बोले क्या? कि यही जो सौ रुपया है ना अगले साल तुम ही हमको एक्स्ट्रा दे देना, हम दे देंगे। तब हम सवाल खुद से किए कि ये सौ रुपया है क्या? तो सर सौ रुपया क्या है आप बोलो। सर ये सौ रुपया गाइज इंटरेस्ट पर इंटरेस्ट है। कैसे? दस हजार का इंटरेस्ट है एक हजार, और एक हजार का इंटरेस्ट क्या है बोलो, सौ रुपया। तो याद रखिए गाइज जब तक आप पैसा उसको टाइम पर लौटाते चले गए तब तक सिंपल इंटरेस्ट की कहानी चल रही थी, और जिस दिन से वो आपको पैसा आपको देना पड़ रहा है इंटरेस्ट पर इंटरेस्ट, मतलब जिस दिन से आपको इंटरेस्ट पर इंटरेस्ट लगना शुरू हो गया, इसका मतलब समझ जाइएगा कि वो कंपाउंड इंटरेस्ट चलना शुरू हो गया। मतलब सर कंपाउंड इंटरेस्ट का मतलब क्या समझ में आ गया? हम बोले हाँ, इंटरेस्ट पर इंटरेस्ट को ही क्या बोलते हैं हम लोग गाइस, कंपाउंड इंटरेस्ट बोलते हैं। बात समझ में आया क्या? हम बोले हाँ समझ में आ गया। चलिए उम्मीद करते हैं सिंपल इंटरेस्ट और कंपाउंड इंटरेस्ट में आपको डिफरेंस समझ आ गया होगा, ठीक है। चलिए आगे बात करते हैं, सब कुछ हटा रहा हूं।
सिंपल इंटरेस्ट कुछ फार्मूले आपको याद दिला देना चाहता हूं, क्योंकि वो बाद में तुम्हें याद आएगी तो दिक्कत होगा, ठीक है। चलिए, लेकिन हम उस फार्मूले से दूर जाकर के नई दुनिया बसाएंगे। पहले कहा था सर सिंपल इंटरेस्ट में बात वही देखो सेम चीज है सर, अगर हमको अमाउंट चाहिए तो हम बोले थे प्रिंसिपल प्लस क्या हो जाएगा, बोलो कंपाउंड इंटरेस्ट। बात समझ आया क्या? हम बोले हाँ सर। तो कंपाउंड इंटरेस्ट का फार्मूला क्या होगा, सही देखिए कंपाउंड इंटरेस्ट का फार्मूला जिन बच्चे याद नहीं है एक बार देख लो भैया, पी इंटू, ठीक है, वन प्लस आर अपॉन हंड्रेड, समझ में आया कि नहीं? हाँ, का पावर क्या हो जाएगा, टी या एन जो भी लोग माइनस का पी हो जाएगा, ठीक है। समझिए सर पी कॉमन कर लूँ, हम बोले सी आई बराबर क्या होगा, पी कॉमन कर लीजिएगा, समझो मेरे भाई, वन प्लस आर अपॉन हंड्रेड का पावर कितना हो जाएगा टी, और ये माइनस गाइज कितना हो जाता है वन। इसी को आप लोग क्या बोलते हो गाइज, इसी को हम लोग क्या बोलते हैं सर, इसी को हम लोग बोलते हैं कंपाउंड इंटरेस्ट का फॉर्मूला। देखिए आप ऐसे सी आई से कंपाउंड इंटरेस्ट चक्रवृद्धि ब्याज, पी से प्रिंसिपल, आर से रेट, टी से टाइम। बात समझ आया क्या नहीं सर? ये फॉर्मूला आप लोग लिख लीजिए, हम बोले हाँ लिख लीजिए, लेकिन कोई काम का हमारे हिसाब से बहुत ज़्यादा होने वाला नहीं है, ठीक है। चलिए एक और बात समझा देता हूँ मैं आपको, परसेंटेज पढ़ाए थे मैं आपको, सक्सेसिव परसेंटेज चेंज का फॉर्मूला पढ़ाए थे, ठीक है। उससे पहले कि इसको आप जल्दी से क्या कर लीजिएगा, रफ कर लेना, ठीक है, जल्दी से लीजिए स्क्रीनशॉट। अब समझिएगा एक और फॉर्मूला आप यहाँ पे लिख लीजिए, ज़्यादा बेटर होगा। क्या देखो, दो साल का सिंपल इंटरेस्ट और कंपाउंड इंटरेस्ट के बीच का जो फार्मूला होता है मैं लिख देता हूँ, हालांकि फार्मूला का इस्तेमाल नहीं भी करेंगे ज़्यादा कोई फर्क नहीं पड़ेगा, लेकिन आमतौर पर प्रीलिम जैसे एग्जाम में गाइस दो साल का एस आई सी आई के बीच की डिफरेंस को सवाल में पूछा जाता है, ठीक है। तो यहाँ पे लिख दे रहा हूँ, ठीक है, दो साल का साधारण ब्याज एवं चक्रवृद्धि ब्याज के बीच में अंतर, ठीक है, डिफरेंस, ठीक है, difference between C I and S I for two years, two years, ठीक है। तो दो साल का बीच एस आई सी आई का डिफरेंस क्या होगा सर बता दीजिए। हम बोले हाँ लिख लो अभी सर, डिफरेंस को डी लिख दीजिएगा। हम बोले बहुत बढ़िया, फॉर्मूला लिखिएगा P into R upon hundred का क्या होल स्क्वायर, समझिएगा बस यही इसका फॉर्मूला होता है। यहाँ पर तीन टर्म को इन्वॉल्व किया गया, क्या क्या समझिएगा, डिफरेंस डी, पी से प्रिंसिपल मतलब जो पैसे उधार किसी को दिए हो, और आर से रेट। गाइज हमेशा याद रखिएगा इन तीन में से कोई दो टर्म देकर के चौथा तीसरा टर्म पूछा जा सकता है। नाइन्टी परसेंट केस में क्या होता है कि डिफरेंस और आर देकर प्रिंसिपल पूछा जाता है, कभी क्या करता है डिफरेंस और प्रिंसिपल देकर आर पूछा जाता है, तो हो सकता है कुछ भी दे सकता है, ध्यान रखिएगा इस बात को, ठीक है। तीन साल का भी होता है, लेकिन आपके लिए प्रीलिम्स पॉइंट ऑफ व्यू से ज़्यादा इंपॉर्टेंट वो नहीं है, इस वजह से उस पर बात हम लोग नहीं करेंगे, ठीक है। चलिए तो ये बात क्लियर हो गई, हम बोले हाँ सर ये बात क्लियर हो गई। हम बोले ध्यान सुनिएगा, एक टर्मोलॉजी यहाँ पे एक बात और भी आपको परेशान कर सकता है क्या, वो होता है छमाही और त्रिमाही, मतलब क्या क्वार्टरली और हाफ ईयरली की कॉन्सेप्ट को हम लोग यहाँ पे देखने का काम करेंगे। बस शॉर्ट में समझिएगा कि हाफ ईयरली में क्या करते हैं, समझिए। देखिए बैंक जो करती है गाइस, समझिए बैंक जो पैसे कैलकुलेट करती है हाफ ईयरली का मतलब क्या होता है गाइस, समझिएगा सर, हाफ ईयरली का मतलब होता है छमाही, क्या होता है गाइस, छमाही, ठीक है, हर छः छः महीने की बात करेगा, ठीक है। बस सिंपल भाषा में समझा दूंगा कि बैंक जो होता है गाइस जो पैसे कैलकुलेट करती है वो क्या करती है, वो गाइस है ना वो इंस्टॉलमेंट को समझते हुए काम करती है। सर छमाही का मतलब क्या हुआ, हम बोले इसका मतलब ये हुआ कि आप बैंकों से पैसे को हर छः छः महीने पे क्या कर रहे हो, कैलकुलेट कर रहे हो, ठीक है। तो बात समझते हैं हम लोग कि सर अब बहुत बहुत डिटेल तो नहीं जाऊंगा, सिंपल इसको हम काम भर चला दूंगा क्या कि देखिए यहाँ पे दो काम होगा, छमाही बोल दिया तो सर दो परिवर्तन होगा। हम बोले क्या समझिएगा सर, एक रेट बदलेगी और एक टाइम बदलेगी। हमने क्या बोला फिर दिमाग में छाप लीजिएगा, अगर वो छमाही बोले त्रिमाही बोले तो बदलाव सिर्फ दो जगह देखने को मिलेगा, क्या एक रेट बदलेगी और समय बदलेगी, ठीक है। समय कैसे बदलेगा हम बोले बताते हैं। देखो समय अगर छमाही है मतलब देखो यहाँ पे इसको दो गुना कर देना, क्या करना, दो गुना, ठीक है सर, ये दो गुना कर देना, हम बोले बहुत बढ़िया। और रेट क्या करना, आधा कर देना, ठीक है, आधा कर देना, आधा कर देना, ठीक है भैया। दो बात समझ आया क्या? हाँ ठीक। क्या बोले हम लोग, हाफ ईयरली का मतलब क्या होगा, रेट को हाफ करके समय को दो गुना कर देना। सर यहाँ पे एक टर्म और आएगा, हम बोले क्या सर, वो क्वार्टरली टर्म आता है, हम बोले हाँ त्रिमाही होता है, ठीक है, मतलब हर तीन तीन महीने में तुम क्या करते हो, पैसे को कैलकुलेट करते हो, क्वार्टरली मतलब त्रिमाही, समझा क्या? हम बोले हाँ सर ठीक है, त्रिमाही सर हर तीन तीन महीने में। तो हम हर तीन तीन महीने का मतलब क्या हुआ, हम बोले हर तीन तीन महीने का मतलब साल में तुम कितने पैसे हिसाब करोगे सर, चार बार, मतलब इंस्टॉलमेंट कितना हो गया, चार, ठीक है। यहाँ पर सर इंस्टॉलमेंट कितना था बताया नहीं, हम बोले भैया अगर छः छः महीने में तुम पैसे का हिसाब करो, साल में कितना बार करोगे सर, वो दो बार करेंगे। हम बोले इंस्टॉलमेंट क्या हो गया, दो। तो वही बात होता है समझो, तो जो इंस्टॉलमेंट होती है ना उसी से रेट को भाग देते हैं। तो सर यहाँ पे जो भी रेट होगा तो उसको दो से भाग देंगे मतलब आधा हो जाएगा, और समय को दो से गुना कर देंगे। सर इंस्टॉलमेंट अगर चार होगा तो हम बोले क्या करो, समय को चार से गुना कर दो और सिंपल रेट को चार से भाग दे दो। तो यहाँ पर भी दो, दो परिवर्तन होगा, एक रेट में परिवर्तन होगा। तो सर ये रेट क्या होगा समझो, सर मान लो रेट अगर आर हुआ तो इसको चार से भाग देंगे। सर चार से क्यों भाग दिया, क्यों इंस्टॉलमेंट कितना है चार, क्यों सर, क्योंकि तीन तीन महीने में पैसे कैलकुलेट करोगे, साल में कितना बार करोगे, चार बार। और यहाँ पे सर टाइम में क्या बदलाव होगा, हम बोले चार गुना हो जाएगा, समझा क्या, बस चार गुना, इससे ज्यादा आपको कुछ नहीं सीखना है, समझा क्या। हाँ सर समझ में आ गया, जल्दी से स्क्रीनशॉट ले लो, फटाफट से आगे बढ़ते हैं, ठीक है। शॉर्ट एंड शूट में आपको हम क्या करेंगे, बिल्कुल कंपाउंड इंटरेस्ट को क्या करेंगे, समझाने की कोशिश करेंगे उम्दा तरीके से। जल्दी से लिखिए, फिर हम लोग ताबड़तोड़ सवालों के रूप करना चाहेंगे, ठीक है सर। आइए बात करते हैं, ध्यान सुनिएगा। कंपाउंड इंटरेस्ट सब कुछ पढ़ लिए, लेकिन याद रखिए कंपाउंड इंटरेस्ट को हम लोग गाइस उम्मीद करते हैं परसेंटेज से शुरू करेंगे, ठीक है, समझिएगा। अगर मान लो एक बात सर, पहला देखो फर्स्ट ईयर का समझिए, तो R one, R one first year का मान लो दस परसेंट रेट है, पहले साल का कंपाउंड इंटरेस्ट कितना दस, देखिएगा अगर दो दूसरा साल का मान लो गाइस कंपाउंड इंटरेस्ट कितना है, मान लो बीस परसेंट है, ठीक है, बीस परसेंट है। तो गाइस देखिए दो साल का नेट कंपाउंड इंटरेस्ट कैसे निकालोगे तुम, देखो फार्मूला भी बता रहा हूँ ताकि उससे कई बार क्या होगा तुम पेन भी नहीं चलाओगे। तो यहाँ पे तो नेट कंपाउंड इंटरेस्ट है ना, देखो यहाँ पे नेट कंपाउंड इंटरेस्ट, ठीक है, फॉर टू ईयर्स कैसे निकालोगे, देखो फॉर टू ईयर्स, तो इसका फॉर्मूला तुम लगा सकते हो, कल सक्सेसिव पढ़ाते याद है ना कि R one plus R two plus R one गुने आर टू अपॉन क्या हो जाएगा हंड्रेड। याद रखिएगा इस दो साल का जो है सो नेट कंपाउंड इंटरेस्ट निकालने का सबसे उम्दा सवाल पर फॉर्मूला है, लगा दो। हम बोले कैसे सर, देखो यहाँ पे पहला दस साल, दूसरा बीस साल, यहाँ पे समझिएगा यहाँ पे प्लस होगा, प्लस दस गुने बीस और बटे कितना हो जाएगा हमारा सौ हो जाएगा। बात समझ आया कि नहीं, हम बोले हाँ समझ में आ गया सर। तो यहाँ पे क्या हो जाएगा बोलो बत्तीस, तो ये हो जाएगा ओवरऑल बत्तीस परसेंट। तो मान लो डायरेक्ट आप किसी का बत्तीस परसेंट निकाल सकते हो, तो परसेंटेज का तो निकालना आता है, किसी का दस परसेंट, किसी का बीस परसेंट, किसी का चालीस परसेंट निकालना, तो मास्टर है हम लोग, ठीक है। तो हो सकता है इस फॉर्मूले का भी इस्तेमाल आप कर सकते हैं, लेकिन इससे दूर जाकर के फिर मैं बोल रहा हूँ कि नई तरीके सीखेंगे। कंपाउंड इंटरेस्ट एक ऐसी टॉपिक है जिसको गाइज मैं खुद ही ऑफलाइन बैचेज में चार तरीके से पढ़ाता था, ठीक है। कभी रेशियो मेथड से पढ़ा दिया, कभी टेबल फॉर्म पढ़ा दिया, कभी फॉर्मूले से पढ़ा दिए, ठीक है, क्लियर। कभी इसको हम लोग है ना जो है सो पूरी तरीके से जो है सो पूरा परसेंटेज पर जाके डिपेंड होकर पढ़ा दिए, सक्सेसिव इंक्रीमेंट और डिक्रीमेंट से, ठीक है। तो हालांकि सक्सेसिव इंक्रीमेंट को ही क्या बोलते हैं हम लोग गाइस, कंपाउंड इंटरेस्ट, ठीक। चलिए बात करते हैं अगला सवालों की ओर शुरू करते हैं सीधा सीधा, है ना। जो भी बातें था उम्मीद करते हैं मैं सब कुछ बता चुका हूं, आगे कुछ बचने वाला है नहीं, ठीक है। आइए देखिएगा सवाल देखिएगा, कुछ नहीं करना, जो हम तरीका जो भी पढ़ाए भूल जाओ, फार्मूले पढ़ाए भूल जाओ, कोई कौन सा पढ़ाई भूल जाओ, जो हम बोल रहे हैं आप ध्यान सुनना मेरी बात, इस तरीके को सीखना जरूर तुम लोग, क्योंकि आज के पेपर का जो तरीका है थोड़ा सा स्टैंडर्ड हुआ है, तो इस स्टैंडर्ड के केस में आपको थोड़ा सा ये हेल्प करेगा। बोला सर छः हज़ार रुपये के मूलधन के मूलधन पर दो वर्षों पर बीस परसेंट की वार्षिक दर पर ब्याज के है ना, चक्रवृद्धि ब्याज क्या होगा। हम बोले क्या क्या दिया बेटा समझो, प्रिंसिपल दिया है, टाइम दिया है दो साल और रेट दिया बीस परसेंट, और पूछा क्या कंपाउंड इंटरेस्ट। सर फार्मूला लगा दे, हम बोले फार्मूला लगा दोगे, क्यों लगाओ फार्मूला भैया तुम? सर दो फार्मूला से हट करके मैं आपको दो तरीका बताऊंगा, पहला तरीका सबसे उम्दा सीख लो। हम बोले इसको कुछ मत देखना, तुम समय देखना। सर समय तो दो साल है, हम बोले दो साल है, ध्यान सुन लो, दो साल है मतलब दो लाइन ड्रॉ करो, ठीक है, और फिर वापस एक लाइन ड्रॉ करके रुक जाना। सर तीन साल होता तो क्या करते, पहले तीन लाइन ड्रॉ करते, फिर दो लाइन ड्रॉ करते, फिर एक लाइन पर जाकर रुक जाते। सर बात क्लियर है? हम बोले हाँ। सुनो ध्यान से, प्रिंसिपल कहाँ है तुम्हारा? सर प्रिंसिपल यहाँ पे हमारा लिखा है छह हजार, हम बोले यहाँ पे लिख दो छह हजार लिख दिए। हम बोले समझो पहले कॉलम में दो है ना, दो जो दो स्पेस है, हम बोले हाँ, पहले कॉलम को हमेशा प्रिंसिपल के हेल्प से भरोगे। और रेट कितना सर यहाँ पे, हम बोले रेट यहाँ पे देख लो कितना है बीस परसेंट। बोले ध्यान सुनना, ध्यान सुनो सारे बच्चे, प्रिंसिपल कितना है छह हजार, इसका बीस परसेंट कितना होगा ओवरऑल बोलेंगे सर, इसका दस परसेंट होगा छह सौ, बीस परसेंट होगा बारह सौ, मतलब सर यहाँ पर हो जाएगा बारह सौ, कितना हो जाएगा दोस्त बारह सौ। और यहाँ पर भी तो अगर यहाँ पर देखो रेट समान है, मतलब पहला साल बारह सौ, दूसरा भी कितना होगा बारह सौ रुपया ही होगा। बात समझा क्या, पहला साल क्लियर हुआ क्या? हाँ सर पहला साल क्लियर हुआ। हम बोले अगर इसको भरना है तो इसके बगल वाला छोड़ देना, इसके इसको भरना है इसके बगल वाला छोड़ दो, तो इसके बगल वाला छोड़ने के बाद इसके ऊपर में कितना बच रहा है सर एक बारह सौ बच रहा है। तो हम बोले इस बारह सौ का भी बीस परसेंट तुम क्या करना ले लेना। तो सर बारह सौ का बीस परसेंट कितना होगा, हम बोले कितना होगा, पेन मत चलाओ, इसका दस परसेंट एक सौ बीस होगा, बीस परसेंट दो सौ चालीस होगा, तो यहाँ दो सौ चालीस लिख दो, बात खत्म हुआ। सबको जोड़ दो, पहले वाले कॉलम में जोड़ो, बारह और बारह कितना होता है चौबीस सौ होता है सर, ठीक है, प्लस इस कॉलम में एक ही डेटा है कितना दो सौ चालीस जोड़ दो, और देख लो बारह सौ प्लस दो सौ चालीस कितना होता है बोलो छब्बीस सौ चालीस। बात समझा क्या सर, ये क्या हो जाएगा आपका कंपाउंड इंटरेस्ट, देख लो बिना कोई फार्मूले का, समझ में आया क्या नहीं, देख लो ठीक, फिर समझ रहे बार बार वीडियो को देखो, अगर तीन साल टाइम रहेगा तो उसको भी ले लिया हूँ, तो तीन लाइन पहले ड्रॉ करेंगे, फिर दो लाइन, फिर एक लाइन पे कहानी खत्म करेंगे। सर इसको आप बोल रहे थे परसेंटेज से कैसे बनाते हैं, हम लोग वही बता देंगे। पहले टेबल फॉर्म क्लियर हुआ क्या, उम्मीद करते हैं क्लियर रहा होगा। सर परसेंटेज वाला तरीका क्यों नहीं बता रहे, बता दीजिए, हम बोले बताते हैं। देख लो, देखो सक्सेसिव इंक्रीमेंट को ही कंपाउंड इंटरेस्ट बोलते हैं, ठीक है, ध्यान सुन लो ध्यान से। छह हजार रुपया क्या है प्रिंसिपल, हम बोले सुन लो भैया बीस परसेंट दर का मतलब है कि सौ का सामान एक सौ बीस हो गया बढ़कर, समझा, तो इसका मतलब है कि यहाँ पे एक सौ बीस बटे सौ से क्या करना, गुना करना, बिल्कुल परसेंटेज है और कुछ नहीं है। सर ये एक साल नहीं दो साल की बात कर रहा है, हम बोले एक बार और बीस परसेंट का मतलब होता है एक सौ बीस बटे सौ, तो एक सौ बीस बटे सौ से एक बार और क्या कर देना तुम लोग, मल्टीप्लाई कर देना। बात क्लियर हुआ कि नहीं सर, तीन जीरो से तीन जीरो के देखो यहाँ पे एक जीरो यहाँ से हटा दिए, एक जीरो से एक जीरो कटा दिए, हम बोले हाँ, तो यहाँ पे बारह बारह देखो यहाँ पे कैसे गुना करेंगे, बारह गुने बारह एक सौ चौवालीस।
हम बोले हाँ एक सौ चौवालीस और गुने क्या हो जाएगा हमारा, अच्छा कुछ और भी हो रहा है क्या, अच्छा ये तो क्या डायरेक्ट अमाउंट निकलेगा। हम बोले ठीक है, हाँ छः से गुना कर दो, हम बोले गुना कर देंगे, देख लो तो छः से गुना करेंगे जीरो, छः चौका चौबीस के चार कैरी दो, छः चौका चौबीस और कितना हो जाएगा दो, छब्बीस के छः कैरी दो, और ये कितना हो जाएगा हमारा, कितना हो जाएगा देख लो एट सिक्स फोर जीरो। ये क्या है, अमाउंट है, क्या है दोस्त, अमाउंट है, अमाउंट निकलेगा। हम बोले हाँ, तो अमाउंट बराबर क्या होता है, अरे सर बड़ा आसान है। हम बोले अच्छा सुनो अमाउंट निकल गया, हम बोले हाँ सॉरी, हम बोले सुनो, हम बोले सी आई बराबर क्या होता है, हम बोले सी आई बराबर अभी तो बताए थे सर आप, हम बोले क्या सी आई बराबर होता है अमाउंट में से प्रिंसिपल घटा दो, क्योंकि प्रिंसिपल प्लस सी आई बराबर अमाउंट होता था, प्रिंसिपल घटा दो उधर। हम बोले ठीक है, बात बात बराबर है तुम्हारा। देखो यहाँ पे कितना हो जाएगा सर, ये हमारा हो जाएगा एट सिक्स फोर जीरो। हम बोले हाँ प्रिंसिपल कितना था हमारा छः हज़ार, तो यहाँ से भी निकाल सकते हो, तो घटा देंगे कितना हो जाएगा टू सिक्स फोर जीरो। देख लो आंसर आ गया कि नहीं, देख लो। तो ये भी बात था। इसे फायदा क्या होगा बता रहे हैं, हो सकता है पहले साल अगर दस परसेंट रेट हो तो एक सौ दस बटे सौ से गुना कर देना, दूसरे साल बीस परसेंट रेट हो तो एक सौ बीस बटे सौ से गुना कर देना, तीसरे साल अगर तीस परसेंट रेट हो तो एक सौ तीस बटे सौ से गुना करके भी सवाल करो। लेकिन याद देखिए उसके इसमें अमाउंट आएगा, इसमें से प्रिंसिपल घटाइएगा तब क्या मिलेगा, कंपाउंड इंटरेस्ट। ठीक है, तो ये दोनों तरीका उम्मीद करते हैं क्लियर रहा होगा। गाइस जल्दी से स्क्रीनशॉट लीजिए, अगला सवाल आपके स्क्रीन पे ये रहा। ठीक है, जल्दी से आगे हम लोग मूव करना चाहते हैं। ठीक है, देखिए सवाल क्या है, What will be the compound interest है ना ऑन रुपीज जितना अठारह सौ। देखो फिर वही बात है सर, तीन साल समय है, रेट हमारा दस परसेंट है, हमारा प्रिंसिपल क्या है यहाँ पर है। हम बोले कुछ नहीं करना, देखो यहाँ पे, यहाँ पर प्रिंसिपल लिख लो, प्रिंसिपल आपको यहाँ पे लिख लेना चाहिए। ठीक है, हम बोले हाँ ठीक है, अठारह अठारह हज़ार है, रेट लिख लो दस परसेंट और कुछ मत करो, टाइम तो तुमको दिया ही है सर। तीन साल टाइम है मतलब क्या करेंगे, हम बोले बेटा तीन लाइन पहले ड्रॉ करो, फिर आप यहाँ पे दो लाइन ड्रॉ करो और फिर एक लाइन ड्रॉ करके रुक जाओगे। बात समझा? हम बोले हाँ समझ में आ गया। देखो कैसे भरते हैं फटाफट से। हम बोले अठारह हजार का दस परसेंट कितना होगा सर, यहाँ से एक बात पॉइंट हटा दोगे, हम बोले अठारह सौ आ जाएगा। हम बोले भर दो अठारह सौ, तो ये अठारह सौ होगा, तो भी अठारह सौ होगा, तीनों अठारह अठारह सौ होगा। क्यों? क्योंकि रेट तो बदला ही नहीं है। तो हम बोले अठारह भर दिया। हम बोले हाँ, पहले कॉलम को हमेशा प्रिंसिपल के हेल्प से भरोगे। डन सर। आइए अब यहाँ पे तो कैसे भरेंगे, हम बोले इसको भरना होगा, इसके बगल में जो भी होगा इसको छोड़ दो, मतलब इसके बगल में अठारह सौ है, हम बोले छोड़ दो। इसके अठा इस छोड़ने के बाद इसके ऊपर देखो क्या दिख रहा है सर, अठारह सौ, तो इस अठारह सौ का दस परसेंट कितना होगा, देखो इस अठारह सौ का दस परसेंट होगा सर एक सौ अस्सी, हम बोले एक सौ अस्सी यहाँ भर दो। बात समझा क्या, हम जिसको भरना है उसके बगल ला छोड़ के उसके ऊपर में देखो जो अमाउंट है उसका दस परसेंट लेके भर दो। डन सर। आइए यहाँ देखिएगा, इसके नीचे ला भरो, इसको भरना इसके बगल ला छोड़ दो, इसको भरना इसके बगल ला छोड़ दोगे, इसके ऊपर में कितना दिख रहा है सर, एक अठारह सौ यहाँ दिख रहा है, एक अठारह सौ यहाँ दिख रहा है, मतलब एक तो दोनों मिलकर कितना हो गया सर, छत्तीस सौ हो गया। देख लो ना, इसको भरना इसके बगल में छोड़ने के बाद इसके ऊपर में कितना देगा, अठारह सौ प्लस अठारह सौ, मतलब एक सौ अस्सी इसका, एक सौ अस्सी इसका, तो कितना हो जाएगा बोलो, तीन सौ साठ हो जाएगा। बात समझा क्या? हम बोले हाँ सर, आप समझो सर, इसको भरना है तो हम बोले इसको भरना इसके बगल में छोड़ दो, इसके बगल ला, इसके ऊपर में कितना दिख रहा है सर, इसको देखो तीसरे वाले को हमेशा दूसरे वाले की हेल्प से भरोगे, उसको पहले से कोई लेना देना नहीं है। हम बोले सर इसको छोड़ दिया, हम बोले हाँ, इसके ऊपर चले जाओ, एक सौ अस्सी, एक सौ अस्सी का दस परसेंट कितना होता है अठारह, आओ सबको जोड़ो सर, इस कॉलम में सबको जोड़ेंगे अठारह तिया कितना होता है बोलो दोस्त, चौवन सौ। सर इसको जोड़िएगा, हम बोले हाँ जोड़ देंगे, अठारह तिया कितना हो जाएगा चौवन, मतलब पाँच सौ चालीस, और ये गाइज होगा कितना बोलो अठारह। सबको तीनों को जोड़ दीजिए, अठारह सौ देखो चौवन सौ प्लस पाँच सौ कितना होगा फिफ्टी नाइन प्लस कितना फिफ्टी एट, तो फाइव नाइन फाइव एट कौन सा आंसर है गाइज देख लीजिएगा, कोई आंसर है कि नहीं, और ऑप्शन नंबर कौन सा है गाइज देखो ए। तो ये वो तरीका जहां से आप क्या कर सकते हो, सोचते हैं जब कोई बच्चा टाइप करेगा तब तक आप क्या कर सकते हो, इससे आंसर तक पहुंच सकते हो। ये और फास्ट होगा क्योंकि आप खुद बनाएंगे तो आपका मुझसे हार्डली तीस सेकंड से पैंतीस सेकंड से जाएगा, ज्यादा ज्यादा एक मिनट तो नहीं जा सकता, पचास सेकंड तक निपटा दोगे, ठीक। उम्मीद करते हैं जी आपको सेशन क्लियर होगा, ऐसी ये क्वेश्चन क्लियर होगा, कुछ और भी क्वेश्चन है यहाँ पे, ठीक है। जल्दी से स्क्रीनशॉट लीजिए। अगला सवाल आपके स्क्रीन पे गाइस ये रहा, देखिए एक और सवाल गाइस, यहाँ पर हमने बोला था अर्धवार्षिक वगैरह पे हम काफी बात अभी कर चुके थे। देखिए यहाँ पे एक अर्धवार्षिक ब्याज के ब्याज से संयोजित किया जाता है आठ सौ रुपये वन पॉइंट फाइव ईयर्स और दस परसेंट रेट से। तो बोला कि सर चक्रवृद्धि ब्याज क्या होगा। मैं आपको बार बार बोलता हूँ कि चक्र हाफ ईयरली का मतलब होता है गाइज कि रेट को क्या कर देना गाइज, आधा कर देना, और समय को क्या कर देना, दो गुना कर देना। फिर मैं आपसे पूछता हूँ सर प्रिंसिपल पे कोई फर्क पड़ेगा? हम बोले कोई दिक्कत नहीं, देखते चलो अभी आप प्रिंसिपल कितना गाइज आठ सौ, ठीक है। देखिएगा सर टाइम कितना था, सर टाइम वन पॉइंट फाइव ईयर्स बोला था, इसको दो से गुना कर देंगे, डेढ़ गुने कितना होगा तीन, तो ये हो जाएगा हमारा कितना तीन साल। सर रेट में कोई परिवर्तन होगा? बोले हाँ, परिवर्तन दो ही जगह करना है, रेट में और टाइम में। बात समझा? हाँ सर। रेट कितना था भाई पहले तुम्हारा? सर दस परसेंट था, हम बोले उसका आधा कर दो, दो से भाग दे दो सर, हो गया कितना पांच परसेंट। आइए सर हम क्या करेंगे, हम बोले हम समय को देखते हैं। सर समय कितना दिया? हम बोले समय दिया हमारा कितना तीन साल। समय कितना दिया तीन साल। इसका मतलब सर क्या बोले थे आप? हम बोले तीन लाइन ड्रॉ करना, हम बोले वन सर, फिर दो लाइन ड्रॉ करेंगे, गुड, अब एक लाइन पे रुक जाएंगे। बिल्कुल भर दीजिएगा, जिन बच्चे को दिक्कत होगा बार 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 दिमागों में छाप दूंगा, ठीक है सर। ये अब पेन मत चलाना कोई दस परसेंट बीस परसेंट ओरल बनाएंगे। सर पांच परसेंट कैसे निकलेगा इसका? हम बोले सुन लो, आठ सौ का दस परसेंट मतलब एक के बाद पॉइंट चिपकाओ कितना होगा अस्सी। अगर दस परसेंट का मान अस्सी है तो पांच परसेंट उसका आधा है, मतलब क्या हो जाएगा दोस्त चालीस। तो ये चालीस होगा, तो ये भी चालीस होगा, तो ये भी क्या हो जाएगा दोस्त चालीस होगा। बात समझा क्या? हाँ सर, आप समझो। इसको भरना बेटा, इसके बगल ला छोड़ दो सर, इसके बगल छोड़ के इसके ऊपर में चले जाओ। हम बोले ऊपर में क्या चालीस, तो चालीस का पांच परसेंट कैसे निकलेगा सर? चालीस का दस परसेंट कितना होता है चार, तो उसका आधा कर दो कितना होता है दो, तो मतलब पांच परसेंट का मान कितना होगा दो। बात समझा? हाँ सर समझिए सर। इसको भरना इसके बगल में छोड़ दो, तो इसके बगल में छोड़ दोगे तो ये चालीस और चालीस अस्सी, अस्सी का अगर आप पांच परसेंट निकालोगे सीधा सीधा कितना हो जाएगा चार हो जाएगा। देख लो यहाँ पे लिख दो चार। बात समझा क्या? हाँ सर समझ में आया। सुनो सर, इसको भरना क्या होगा, इसके बगल ला छोड़ दो। हम बोले बोलो इसको छोड़ दे, हम बोले हाँ छोड़ दो सर। इसके ऊपर चले जाओ, हम बोले ऊपर चले जाते कितना दो, दो का दस परसेंट मतलब एक के बाद पॉइंट चिपकाएंगे सर जीरो पॉइंट टू। हम बोले पांच परसेंट आधा करो तो जीरो पॉइंट टू को आधा करोगे सर क्या होगा जीरो पॉइंट वन। तो सर सबको जोड़ देंगे तो क्या हो जाएगा आंसर। हम बोले लो जोड़ देते हैं जरा, चालीस तिया एक सौ बीस, बात समझा? हम बोले हाँ सर। ये कितना हो जाएगा छह और ये होगा हमारा जीरो पॉइंट वन। इसका मतलब सर आंसर क्या हो जाएगा समझो यहाँ पे सर सी आई क्या हो जाएगा क्या एक सौ छब्बीस पॉइंट वन। बात क्लियर हुआ क्या? कोई ऑप्शन में है कि नहीं? कौन सा ऑप्शन है? ऑप्शन नंबर ए। देख पा रहे हो कि नहीं? ये तरीका एक उम्दा सा तरीका है, कोई फार्मूले नहीं, मैं भी भूल गया हूं फार्मूला क्या होता है। चलिए जल्दी से स्क्रीनशॉट लीजिए गाइज। अगला सवाल आपके स्क्रीन पे क्या आने वाला है एक बार हम जल्दी से आपको दिखाने वाले हैं। चलिए एक और खूबसूरत सवाल है गाइज, उसी तरह हाफ ईयरली पे हम बात कर लिए, क्योंकि कई बच्चे को हाफ ईयरली से बहुत डर लगता है, ठीक है, वो डर खत्म करना बेहद जरूरी है। बात समझा क्या? चलिए डरने का नहीं ना। सर ये सवाल क्या है? हम बोले सुन लो ध्यान से, ध्यान सुन लो बेटा, यहां पर क्या क्या बोला ध्यान सुनना। इस सवाल में गाइज हाफ ईयरली जैसे सवालों की कॉन्सेप्ट इस्तेमाल हुआ, लेकिन सवालों को हम लोग यूं फूक देंगे, ठीक है। क्या बोला समझिएगा, एक धनराशि को एक वर्ष के लिए 18% चक्रवृद्धि ब्याज की दर से उधार दिया गया। हम बोले भैया 18% के दर से एक साल में अगर तुम उधार दोगे, इसका मतलब एक साल में तो भैया सुन लो, पहले साल का सिंपल इंटरेस्ट और कंपाउंड इंटरेस्ट तो सेम होती है, क्योंकि अगर इंटरेस्ट पर इंटरेस्ट लगना भी शुरू होगा तो पहला साल के बाद ना होगा भैया। मतलब एक साल में अगर यहां पर हम बात करें तो हमको 18% मिलेगा, ठीक है। आगे बोला है चक्रवृद्धि ब्याज की दर को अर्धवार्षिक होने पर जो है सो ब्याज 324 रुपया बढ़ जाती है। इसका मतलब बात समझा, पहले अगर हम अगर आपसे अर्धवार्षिक की बात नहीं करेंगे, हमसे 18% अगर आपसे इंटरेस्ट लेंगे तो जितना अमाउंट जितना हमको ब्याज देना पड़ेगा, अगर वही बात अगर वो हमको बोलता कि नहीं हम आपसे पैसा अर्धवार्षिक लेंगे तो हमको पहले जितना देना पड़ता था उससे हमको 324 रुपया ज्यादा देना पड़ेगा। क्यों सर? अर्धवार्षिक हो गया मतलब समझ में आ गया सर, छह छह महीना में दो इंस्टॉलमेंट हो गया और दो इंस्टॉलमेंट का मतलब बैंक मान लेती है उसको 2 साल, तो वहां पर तो इंटरेस्ट पे इंटरेस्ट तो लगना ही है। हम बोले सुन लो, दोनों में अंतर बताते हैं, सुन लो, एकदम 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 आसान सवाल है भैया, तुम लोग डरो मत। देखो सर, अगर आप यहाँ पे अर्धवार्षिक बात नहीं बोलोगे तो सर यहाँ से जो हमको सिंपल इंटरेस्ट मिलेगा वो हमको सिर्फ अठारह रुपया मिलेगा, क्योंकि यहाँ पे कोई भी इंटरेस्ट पर इंटरेस्ट नहीं लगेगा, एक साल में अठारह रुपया मिलेगा। हम बोले ठीक है सर। यहाँ दूसरा केस देख लो सर, यहाँ पर क्या है? हम बोले हाफ ईयरली है। हम बोले हाफ ईयरली में क्या होता है? अरे सर हाफ ईयरली में क्या होता है बोलो सर, समय हो जाता है दो गुना, रेट कितना हो जाता है आधा। हम बोले बहुत बढ़िया, देखो तो यहाँ पे जो रेट हो जाएगा वो कितना होगा नौ परसेंट, आधा कर दिया हूं, दो से भाग देंगे तब समझेगा क्या सर। टाइम कितना हो जाएगा दो साल। सर दो साल का नेट जो है सो सीआई क्या होगा? हम बोले अभी तुमको बताए थे, सुन लो सुन लो, नेट सीआई का फॉर्मूला क्या था बोलो, है ना, R one plus R two into R one plus R two divide by सौ। तो इसका मतलब सर पहले साल का नौ प्लस नौ प्लस नौ गुने नौ और बटे कितना सौ, तो सर ये अठारह, eighteen point eight one percent. बात समझा क्या? हम बोले इसका मतलब समझा? हम बोले हाँ समझो। तो सर हमको जो नेट सीआई मिला वो कितना मिला, अठारह रुपया कितना है ना, इक्यासी पैसा। हम बोले बहुत बढ़िया। तो सर हमारे हिसाब से जो है बाबू समझो कि अगर हम अर्धवार्षिक से अगर इंटरेस्ट चुकाएंगे तो अठारह रुपया इक्यासी पैसा देना पड़ेगा, अर्धवार्षिक अगर नहीं होगा तो अठारह रुपया देना पड़ेगा। तो हम बोले अर्धवार्षिक नहीं होने के कारण तुमको कितना रुपया ज्यादा देना पड़ रहा है, थोड़ा देख लो एक बार सर, दोनों घटा के दिखा देंगे, हम बोले दिखा दिखाते दोनों का डिफरेंस, ठीक है। आओ दोनों का देख लो यहाँ पर, इसको पहले रफ कर लूँ क्या, इसको रफ कर दूँ बेटर होगा आपके लिए। आइए दोनों का डिफरेंस दिखाते हैं आपको मैं, ठीक है। देखिए तो कितना ज़्यादा देना पड़ेगा देख लो यहाँ पे, तो यहाँ डिफरेंस देख लो एक बार कितना ज़्यादा देना पड़ेगा सर, ये 18.81 है और यहाँ पहले अठारह रुपये देना पड़ता था, मतलब सर अब हमको जो एक्स्ट्रा देना पड़ेगा वो 0.81 देना पड़ेगा। हम बोले ठीक है, तो सवाल बार नहीं सर हमें उतना नहीं दे रहे, हम बोले कितना, तुम कितना दे रहा है सर, हमको 324 ज़्यादा देना पड़ रहा है। हम बोले सुनो हमारा इतना का मान तुम्हारा कितने बराबर हो जाएगा 324 के बराबर, इक्यासी चौका कट जा कटा जाएगा कितना बार में बोलो, इक्यासी चौका होता है 324, ठीक है। और ये पॉइंट हटा देंगे तो यहाँ पे जो 100 आएगा वो उधर जाके चिपक जाएगा, इसका मतलब समझो सर ये उधर से गुना हो जाएगा, मतलब एक रेशियो का मान कितना हो जाएगा चार पर डबल जीरो। आपको एक रेशियो का मान चाहिए कि आपको धनराशि चाहिए मतलब 100, क्योंकि हम लोग धनराशि को 100 ही तो मानते हैं भैया। तो सर एक दो जीरो इधर चिपका देना सर और दो जीरो इधर चिपका देना, तो जब 400 पर दो जीरो चिपका जाएगा तो मतलब आंसर कितना हो जाएगा चार पर चार जीरो, मतलब चालीस हजार। कोई ऑप्शन में है या नहीं है, है कि नहीं है, ऑप्शन नंबर सी देख पा रहे हो कि नहीं। तो ये तरीका होता है गाइस, कोई दिक्कत नहीं। उम्मीद करते हैं कि अर्ध, है ना अर्धवार्षिक पे दोनों के कॉन्सेप्ट पढ़ाए आपको, कॉन्सेप्ट दोनों क्लियर रहा होगा, ठीक है। चलिए जल्दी से आगे स्क्रीनशॉट लीजिए, आगे बढ़ते हैं। और एक और सवाल गाइस मैं आपको क्वार्टरली मतलब त्रिमाही पे पढ़ा दूंगा। डन। अगला सवाल ये रहा आपके स्क्रीन पे, ठीक है। आओ जल्दी से करो भैया फटाफट से। सर सोलह हजार रुपये पर नौ महीने का बीस प्रतिशत वार्षिक दर से चक्रवृद्धि ब्याज होगा, जबकि त्रिमासिक चक्रवृद्धि ब्याज की गणना की जाएगी। सर तीन महीने का मतलब होता है क्या, क्वार्टरली, इंग्लिश में साफ साफ है ना, साफ साफ शब्दों में लिख दिया है क्वार्टरली। बेटा क्वार्टरली का मतलब तो समझ में आता है, हम बोले अरे सर समझते नहीं है सर, अच्छे से समझते हैं। क्या दो परिवर्तन, टाइम को चार गुना कर देंगे सर और रेट को चार से भाग दे देंगे। तो यहां पर टाइम को देख करके आप थोड़ा ध्यान दो, कांप मत जाना, हैंग मत कर जाना तुम लोग, ठीक ठीक है, हैंग मत करना। सर टाइम कितना दिया, हम बोले कुछ भी दिया, चार से गुना करके देखो। हम बोले सुनो भैया प्रिंसिपल कितना दिया सर सोलह हजार, इसमें कोई छेड़छाड़ नहीं करूंगा, ठीक है। चलो आइए बात सर टाइम को, टाइम को मैं छेड़ूंगा, टाइम को छेड़ना ही पड़ेगा। सर ये नौ मंथ है, हम बोले हाँ चार से गुना कर दो, नौ चौका छत्तीस मंथ, छत्तीस मंथ का मतलब समझोगे, समझ तीन साल। सर छत्तीस मंथ का मतलब हम लोग तीन साल समझते हैं। सर रेट पे कोई कमेंट करोगे, हम बोले बिल्कुल कमेंट करूंगा, कमेंट करने से पीछे मैं रहता नहीं हूं, ठीक है। चलिए तो सर क्या है बताओगे क्या, अरे भैया रेट है बीस, तो सर चार से भाग दे देंगे, इसका मतलब बताओगे सर पांच परसेंट, बात समझा क्या, डन। अब सर ये हमारा टाइम कितना हो गया तीन साल, तीन साल का मतलब पहले तीन लाइन ड्रॉ कर दो, फिर दो लाइन, फिर एक लाइन पे जाकर के क्या करो रुक जाओ, ठीक है भैया आ जाओ। सर देखिए तीन लाइन ड्रॉ कर दिए, फिर सर हम दो लाइन ड्रॉ कर दिए और एक लाइन पर जाकर दम तोड़ दिए, ठीक है। आइए अगला सवाल आपके स्क्रीन पे देखो कैसे बनेगा, देख लो यहाँ पे। सर पांच परसेंट दर है, पेन मत चलाना कोई, पेन मत चलाना, ठीक है। चलिए सर क्या करना होगा? अच्छा ऑप्शन लगता नहीं बदले पिछला सवाल का क्या, देखो देखते हैं क्या है, नहीं बदले होंगे, भूल गए होंगे, हो सकता है, ठीक है। आओ यहाँ पे देख लो सर, पाँच परसेंट बोले पेन मत चलाना, इसका दस परसेंट सोलह सौ होगा तो पाँच परसेंट कितना होगा बोलो, आठ सौ हो जाएगा, ठीक है। तो आठ सौ, आठ सौ, आठ सौ, आठ सौ, ठीक। आओ यहाँ देखो, इसको भरना से इसके बगल में छोड़ दो, आठ सौ का सर बताइए ना, पाँच परसेंट बोले दस परसेंट बोलो, दस परसेंट हो जाएगा कितना अस्सी, पाँच परसेंट कितना हो जाएगा चालीस। तो इसको भरना सुनो, इसको छोड़ दो, इसके ऊपर में देख लो चालीस और चालीस कितना हो जाएगा मेरे दोस्त अस्सी। सर इसको भरना इसके बगल में छोड़ दो, इसके ऊपर में देख लो चालीस, चालीस का दस परसेंट चार, तो पाँच परसेंट कितना होता है मेरे भाई दो। सर सबको जोड़ दो, आठ दिया कितना हो जाएगा चौबीस सौ। सर ये हो जाएगा एक सौ बीस, पच्चीस सौ बीस प्लस ये हो जाएगा दो, मतलब पच्चीस सौ हमारा क्या हो जाएगा पच्चीस सौ बाईस हो जाएगा। कोई आंसर है कि नहीं, एक बार फटाफट चेक करो, ऑप्शन नंबर सी को टिक करो और आगे बढ़ जाओ, ठीक है। उम्मीद करते हैं क्वार्टरली जैसी कॉन्सेप्ट को आपने एंजॉय किया होगा, ठीक है। अब जो सवाल आएंगे और, और खूबसूरत सवाल आएंगे, देखिएगा वो सवाल कितनी जगह पूछ चुका है और किस तरह से हम बनाएंगे और आप कैसे बनाते थे। जल्दी से स्क्रीनशॉट ले लिए होंगे। चलिए अगला सवाल गाइज आपकी स्क्रीन पे ये रहा, ये बहुत ही उम्दा सवाल है गाइज, बहुत उम्दा सवाल है। सर क्या करते हैं ध्यान सुनिएगा। बोला सर कोई धनराशि चक्रवृद्धि ब्याज से दो साल में जो है सो स्वयं का 2.25 गुना हो जाती है तो ब्याज की दर क्या होगी। मेरा बात समझिएगा, अगर कभी कोई सवाल ऐसा बोले कि इतना रुपया रखे इतना रुपया हो गया इतना साल में, हो सकता है वो दो साल की बात करे तीन साल की बात करे, मतलब जो पैसे को रखते हैं सर उसको हम लोग प्रिंसिपल बोलते हैं, सर जो बढ़ करके हो जाता है उसको अमाउंट बोलते हैं। मतलब ये 2.25 क्या है सर अमाउंट, और इतना गुना बोल दिया, बोले रुको जाओ, इतना गुना का मतलब समझना सर, ये प्रिंसिपल दिया और ये अमाउंट दिया, ध्यान सुनो बाबू एकदम, प्रिंसिपल अमाउंट जब भी दे रेट पूछे तो कुछ नहीं करना, एकदम आसान भाषा में बना देंगे। तो इतना गुना मतलब ये वन होगा तो ये क्या हो जाएगा 2.25। सुन लो, ये पॉइंट को हटाओ तब तुमको इसकी असलियत पता चलेगी। सर ये 100 क्या करेगा, 100 इधर लाओ तो ये क्या हो जाएगा 100 और ये हो जाएगा 225 का मतलब अब हमारे सवाल समझ में आया कि सर हम अगर बैंक में 100 रुपया रखते हैं तो दो साल में बढ़कर कितना हो जाता है 225। ये कितने की कहानी भैया? सर ये आफ्टर टू ईयर्स, सर ये दो साल बाद, सर ये दो साल बाद की बात है, तो ये दिमाग में छाप लो कहीं। अभी आपको जो पहला क्वेश्चन कराया था हम परसेंटेज वाला, तो हम क्या बोले थे कि 20% था तो क्या कर रहे थे हम, गुना कर रहे थे 120 बटे सौ, दो, दो बार था, दो साल था तो एक, एक बार और गुना कर दिए थे। मतलब सुनिएगा, प्रिंसिपल से अमाउंट पे जाने के लिए क्या करते हैं सर हम लोग गुना करते हैं, लेकिन अगर दर पूछेगा तो आगे याद रखिएगा आपको वापस पीछे आना पड़ेगा, एक साल पर आना पड़ेगा। सर आगे जाने के लिए गुना करते हैं, पीछे आने के लिए क्या करना पड़ेगा, तो सर दो साल रहेगा तो स्क्वायर रूट करोगे, और अगर गाइस तीन साल रहा तो क्यूब रूट करोगे, सर चार साल रहा तो फोर्थ रूट करेंगे, याद रखिएगा ये बात है ना। अभी पहला सवाल देख लीजिए आप लोग, कराए थे हम लोग, ठीक। तो सर यहाँ पे क्या करना पड़ेगा, क्योंकि दर पूछा है सर वापस आना पड़ेगा एक साल पर, हम बोले ठीक है सर वापस आने के लिए क्या करना पड़ेगा मेरे दोस्त, स्क्वायर रूट करना पड़ेगा, स्क्वायर रूट करिए, हम बोले ठीक है, आओ आओ जरा स्क्वायर रूट करते हैं, यहाँ पे समझिएगा, ये हो गया सौ का स्क्वायर रूट है ना, और सेशन बहुत कम समय चलेगा, टेंशन ना लो। सर अब क्या होगा, ये हो जाएगा दस और ये हमारा हो जाएगा पंद्रह और ये हमारा क्या होगा आफ्टर वन ईयर। मतलब गाइस समझिए यहाँ पे एक साल के बाद क्या चल रहा है समझिए यहाँ पे, आफ्टर वन ईयर्स। सर दस रुपया रखे, हाँ आप समझ गए सर, हम बोले क्या दस रुपया रखे हो कितना गया, पांच, पंद्रह हो गया, तो इंटरेस्ट कितना मिला पांच, किस पर, दस पर, ठीक है। तो इसको जल्दी से लिख लो, मैं ऊपर बनाऊंगा इसको, लिखो बराबर से, नीचे लिख दूंगा तुम लोग को दिखेगा नहीं कैलकुलेशन, फिर बाद में तुम लोग कमेंट में गलियाओगे, ठीक है। चलो आइए बात करते हैं यहाँ पे। तो सर यहाँ पे क्या देखे थे हम लोग, ये देखे थे कि भैया देखो दस रुपया रखे सर पंद्रह रुपया होगा एक साल में। हम बोले कितना तुमको ब्याज मिला, सर ब्याज हमको मिला पांच, किस पर, सर दस पर मिला, और गुने क्या करना पड़ेगा आपको सौ, क्यों, दर चाहिए भैया परसेंटेज में। तो सर जीरो से जीरो निपटाइए मतलब पचास परसेंट। तो सर रेट ऑफ इंटरेस्ट कितना था दोस्त, पचास परसेंट, ऑप्शन नंबर बी। बात क्लियर हुआ क्या? इस पे एक और सवाल रखूंगा तभी मजा आएगा, ठीक है। तीन साल रहेगा तो क्यूब रूट, जल्दी से स्क्रीनशॉट ले लीजिए। ये रहा आपके सवाल, अब ये रहा बहुत उम्दा सवाल है। देखो बोला अगर एक राशि तीन वर्ष में चक्रवृद्धि ब्याज के द्वारा आठ गुना हो जाती है, ठीक है, मतलब अपने आप को कितना हो गया आठ गुना। पेन मत चलाओ सर, जो मान लो एक रुपया रखे कितना हो गया आठ रुपया, तो जो हो जाता बढ़कर उसको क्या बोलते हैं अमाउंट। सर ये कितने साल के बाद, सर ये तीन साल के बाद हुआ, after sir three years, sir तीन साल के बाद क्या करें बोलो, हमें रेट चाहिए तो वापस आना पड़ेगा, मतलब सर क्यूब रूट करना पड़ेगा। हम बोले करो ना क्यूब रूट, तो सर क्यूब रूट, अच्छा सॉरी सर ये क्यूब रूट करना पड़ेगा किसको, यहाँ पे एक है सर, ये क्यूब रूट करना पड़ेगा किसको, आठ को। सर ये क्या बचेगा, ये वन और ये हो जाएगा टू। सर ये कितना साल के बाद, तो आफ्टर वन ईयर्स, सर एक साल के बाद आके रुक जाना है, ठीक है। आइए अब रेट चाहिए, हम बोले हाँ बेटा सुन लो, बैंक में रखा एक रुपया, ये रेशियो तुम ना भी लिखो चलेगा, कोई दिक्कत नहीं। सुनो यहाँ पे एक रुपया रखे हो कितना गया सर दो, ये रेशियो हटा दो नहीं तो कोई बच्चा समझ जाएगा, पता नहीं हो क्या कि मिथुन सर रेशियो कहाँ से ला दिया, ठीक है, तुम लोग समझदार ज्यादा हो, ठीक है। आओ सर एक रुपया रखे दो रुपया हो गया, कितना इंटरेस्ट मिला, हम बोले भैया एक रुपया कमाया हूं, एक रुपया किस पर, एक पर, और हमें गुना क्या करना पड़ेगा सौ, तो सर हंड्रेड परसेंट से हमारा पैसा बढ़ रहा था, तो हंड्रेड परसेंट क्या हो जाएगा रेट ऑफ इंटरेस्ट। तो कौन सा ऑप्शन में भैया देख रहा हंड्रेड परसेंट दिख रहा कि नहीं, ऑप्शन नंबर ए, दम तोड़ दिया। बात क्लियर हुआ क्या? हाँ सर क्लियर हुआ। चलिए स्क्रीनशॉट लीजिए, अगला सवाल आपके स्क्रीन पे ये रहा, देखिएगा एक उम्दा सवाल है। पेन मत रख, पेन चलाओ मत, रखो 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 रखो, पेन रखो, पेन रख दो। एक ध, एक क्या लिखा, एक धन जो है सो एक धन क्या चक्रवृद्धि वार्षिक है ना, एक धन वार्षिक चक्रवृद्धि ब्याज की दर से छह वर्ष में दोगुना हो जाती है, उसी चक्रवृद्धि ब्याज की दर से कितने वर्षों में क्या हो जाएगी, ये सोलह गुना हो जाएगी। हम बोले खत्म हो गया। इस सवाल के लिए तुम लोग पेन चलाते हो क्या? ये तो सब्जी वाला भैया से पूछोगे भी तुमको बता देगा यार। तुम लोग कर क्या रहे हो, इधर आओ, कुछ सवाल और रहा देख लो इधर, ध्यान सुनिएगा, क्या सुनो इधर ध्यान से। हम बोले भैया सुनो, एक रुपया रखे सर दो गुना हो गया, मतलब क्या हो जाएगा दो, कितने साल में, छह साल में, समझो सर ये कितना गुना बोल रहा है, सोलह गुना। देखो तो ये दो को फिर दो गुना कर दो ना, छह साल में हो जाएगा डबल। तो सर दो का डबल कितना हो जाएगा सर, ये चार हो जाएगा, ठीक है, कितना हो जाएगा चार। सर इसका भी फिर से डबल कर दो, छह साल लगेगा। हम बोले बहुत बढ़िया, छह साल लगेगा। तो सर चार का डबल कितना होता है, बोलो आठ। हम बोले भैया सुनो इसका डबल कर दो कितना हो जाएगा सोलह, लेकिन फिर यहाँ पे कितना लग जाएगा आपको, छह साल लग जाएगा। तो देखो सोलह गुना होने में कितना साल लगा, छह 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 चार बार, मतलब कितना हो जाएगा चौबीस साल। तो कहा क्या पेन चला रहे हो भैया, कौन फॉर्मूला तुम लगा दोगे बताओ ना तुम लोग, ठीक है। तो आंसर क्या होगा चौबीस साल। कौन सा ऑप्शन है देख सकते हो, ऑप्शन नंबर सी, ठीक है। देखो डबल हो गया तो कर दिए, एक मान लो अपने मन से एक रुपया, तुम्हारा मन सौ रुपया मान लो, क्या फर्क पड़ेगा। एक रखे डबल हो गया छह साल, इसका डबल हो गया चार, इसका डबल हो गया आठ, इसका डबल सोलह, बात खत्म है, ठीक है। दो तीन बार ऐसे ऐसे पेन नहीं चला सकते हो क्या, है गजब हाल है। इसका और भी शॉर्ट हो सकता है, लेकिन क्या मतलब है, है ना, ये तुम्हारा वो तरीका है जो तुम भूलोगे नहीं, ठीक है। चलिए अगला सवाल, जल्दी से स्क्रीनशॉट ले लीजिएगा गाइस। अगला सवाल आपकी स्क्रीन पे ये रहा। चलिए बहुत ही उम्दा सवाल है गाइस, किस तरीके से इस पर बात करना चाहोगे हम एक बार जरूर इस पर थोड़ा सा चर्चा करेंगे। बोला सर देखिए दो साल का सिंपल इंटरेस्ट है 400 और सर कंपाउंड इंटरेस्ट कितना रहा है बोलो 410। तो बोलिएगा सर रेट ऑफ इंटरेस्ट क्या है, हम बोले सुन लो, हम बोले दो साल का मतलब समझ, सम, देखो दो साल का मतलब बेटा समझते हैं हम लोग, दो लाइन ड्रॉ करेंगे और एक लाइन। एक और बात क्या कि सर सिंपल इंटरेस्ट हर एक साल का इक्वल होता है, तो सर दो साल का अगर सिंपल इंटरेस्ट अगर 400 है तो बराबर बराबर बटेगा, मतलब दो दो सौ होगा। और आपको भूल मत जाइए, पहले कॉलम हमेशा सिंपल इंटरेस्ट को डिनोट करता था, जब तक तुम पैसा टाइम पर देते गए तब तक सिंपल इंटरेस्ट चल रही थी, और जब पैसा तुम नहीं दे पाए तो वो कंपाउंड इंटरेस्ट चल रहा था। तो सर इसका मतलब 400 का मतलब समझते हैं क्या, 200 और 200। तो भैया ये जो एक्स्ट्रा, तो यहाँ पे 410 जो है मतलब 10 एक्स्ट्रा है, और वो 10 कंफर्म है कि यहीं पर आया होगा, कंफर्म बोलो, तभी तो जोड़ता था दो और दो चार सौ प्लस दस चार सौ दस। तो अभी आपको हम याद दिला दें, अभी याद दिला दें कि इसको भरने के लिए इसको क्रॉस कर देते थे कि नहीं, और इसका अगर 10% था तो इसका 10% यहां भर देते थे, 5% था तो इसका 5% भर देते थे। अब उल्टा हो गया सर, देख लो कि सर ये 10 उल्टा बोलो, ये 10 200 का कितना परसेंट है, हमको साफ साफ दिख रहा है कि 200 का 10% 20 होगा और यहाँ पर 10 है, इसका मतलब यहां से आप बोल सकते हो सीधा कि सर रेट तुम्हारा कितना है 5% है। देख लो आप देख सकते हैं कि ये 10 200 का कितना परसेंट है। ओरल हम तो कर दिए, लेकिन तुम नहीं कर पाते हो तो तुम परसेंटेज का तरीका लगा लो, जो पूछेगा उसको ऊपर रखो, जिसके रिस्पेक्ट में पूछे उसको नीचे रखो। सर ये पूछा 10 किस क्या है 200 का, सर कितना परसेंट, तो गुना क्या कर लोगे मेरे दोस्त 100, 100 से 100 कटा दो, 2 से कटा दो, कितना बार में 5%, तो रेट क्या हो जाएगा दोस्त 5%। कहां कौन सा ऑप्शन है गाइस, ऑप्शन नंबर ए। तुम कैसे लगाते थे मुझे नहीं पता, बट मैं इसी तरीके से बनाता हूं सवाल, देख लो एक बार स्क्रीनशॉट लीजिए फटाफट से, आगे बढ़ते हैं। अगला सवाल आपके स्क्रीन पे मेरे दोस्त ये रहा, एक उम्दा सवाल आपकी स्क्रीन पे दिख रहा है। मैं चाहता हूं इस सवाल को आप किस तरीके से करते हैं।
बोला सम ऑफ मनी अमाउंट्स इतना इन थ्री इयर्स एंड रुपीज इतना ना इन फोर इयर्स, तो उससे देखो कंपाउंड इंटरेस्ट क्या लिखा, what the rate of compound. बड़ा सिंपल सवाल है यार, देख लो यहाँ पे तीन साल में इतना, आठ साल में इतना, हम बोले ये कोई दिखते नहीं है। देख लो यहाँ पर एक साल की तो बात ही हो रहा है यार, देखो यहाँ पे देख लो आठ सौ था तीन साल में, बात खत्म है। अरे देखो यहाँ पे चार सौ, आठ सौ चालीस हो गया। हम बोले तो भाई एक ही साल का तो गैप चल रहा है यार, तो पेन क्यों चला रहे हो, तीन साल है वो चार साल, एक ही साल तक गैप चल रहा है। मतलब देखो यही आठ सौ रुपया आठ सौ चालीस रुपया हो गया एक साल में, और एक साल में आपको पता है तो सर तुमको इंटरेस्ट कितना मिला सर आपको, हम बोले सुन लो सर हमको इंटरेस्ट मिला चालीस रुपया। हम बोले किस पे मिला चालीस रुपया इंटरेस्ट सर, आठ सौ पे। हम बोले आठ सौ को नीचे रखो फिर, और गुने क्या करेंगे दोस्त, सौ कर देंगे। दो जीरो से दो जीरो को कटा दिए, आठ से करा देंगे पांच, आठ पंचे चालीस, मतलब पांच परसेंट। आप देख सकते हैं सर रेट ऑफ इंटरेस्ट पांच परसेंट। कौन सा ऑप्शन है गाइज, ऑप्शन नंबर ए। देख पा रहे हो कि नहीं? तो इस तरीके के सवालों को गाइज इस तरीके से सॉल्व करना चाहिए, ना कि एक्स वाई जेड के फॉर्म में, ठीक है। चलिए जल्दी से गाइज स्क्रीनशॉट उम्मीद करते ले लिए होंगे, अगर एक आध सवाल और होगा तो हम जरूर इस पर बात करेंगे। चलिए इस तरीके एक और सवाल आपके स्क्रीन पे दिख चुका, आप किस तरह से इस पर बात करोगे। सवाल है क्या, हम बोले सर दो साल का सिंपल इंटरेस्ट कंपाउंड इंटरेस्ट का डिफरेंस पे एक सवाल रख दिया हूं, और देखते हैं सर इसको आप सॉल्व किस तरीके से करते हो। सर दो साल के एस आई सी का डिफरेंस का फॉर्मूला होता है डी बराबर P into R upon guys कितना, हंड्रेड का होल स्क्वायर। क्लियर। आखिरी सवाल है गाइज, आखिरी सवाल के बाद सेशन को हम लोग फिनिश करने जा रहे हैं, ठीक है। क्या बोला सर, डिफरेंस दिया कितना दिया है सर, एक सौ अस्सी दिया हुआ है, दो साल टाइम है सर, और रेट हमारा बारह परसेंट है, तो पूछा था प्रिंसिपल क्या होगा। देख लो गाइज हमने कहा भी था यहां पर क्या हो जाएगा एक सौ अस्सी, ठीक है, प्रिंसिपल रहने दीजिएगा, और ये रेट कितना आपका बारह परसेंट। देख लो बारह परसेंट का मतलब बारह बटे सौ दो बार कर दूं क्या, स्क्वायर का मतलब है दो बार कर देना, ठीक है। बात समझा, हम बोले हाँ सर समझ में आ गया। चलिए यहाँ पे देखिएगा कटा दूं, हम बोले कटा देते हैं। देखो कैसे कटाऊंगा, बारह गुने पंद्रह, ठीक है, ठीक है, हम बोले कटा दिए सर, ठीक। हम्म यहाँ पे देखो चार से कटाओ तीन बार में, चार से कटा दो कितना पच्चीस बार में, ठीक है सर। ये तीन से कटा दोगे, हम बोले कितना बार में, तीन से कटा दोगे पांच बार में सर। ये पच्चीस गुने पांच और दो जीरो चिपक जाएगा, प्रिंसिपल बराबर देख लो ये पच्चीस इधर मल्टीप्लाई होगा, हम बोले हाँ सर पांच गुने पच्चीस एक सौ पच्चीस, और ये है ना ये पच्चीस है, सॉरी एक मिनट समझिए सर, ये हो जाएगा हमारा पच्चीस और ये गुने हमारा सौ पीछा छोड़ेगा नहीं, तो सर एक सौ पच्चीस पर दो जीरो, तो ये हमारा क्या हो जाएगा, क्या हो जाएगा हमारा गाइस, हो जाएगा हमारा प्रिंसिपल। कौन सा आंसर है गाइस देख लो यहाँ पर ऑप्शन नंबर बी। बात क्लियर हुआ क्या? तो इस तरीके का सिंपल इंटरेस्ट और कंपाउंड इंटरेस्ट का एक सेशन रखे थे हम लोग, उम्मीद करते हैं गाइस काफी आप लोग एंजॉय किए होंगे। और एक और सवाल दिख रहा है क्या? अच्छा एक और सवाल, ठीक है, एक आखिरी सवाल है देख लेते हैं, ठीक है। पॉपुलेशन वाला सवाल है गाइस, कोई दिक्कत नहीं, हम लोग इसको परसेंटेज में पढ़ चुके थे, हम लोग चाहे तो कंपाउंड इंटरेस्ट में पढ़ लें क्योंकि दोनों का मीनिंग सेम है, सक्सेसिव इंक्रीमेंट, ठीक है। चलिए क्या एक बार देख लेते हैं, उसके बाद सेशन को फिनिश करेंगे। बोला सर हमारे गाँव का पॉपुलेशन हमारा एक लाख है जो भी है, रेट ऑफ एनुअल कितना दस परसेंट है। तो बोला सर क्या बोला सवाल ने कि फोर्थ ईयर के बिगिनिंग में, बिगिनिंग बोल दिया मतलब तीन साल का बोल रहा है, फोर्थ ईयर बिगिनिंग का मतलब तीन साल के आखिरी में पॉपुलेशन कितना होगा। पेन कोई बच्चा मत चलाना।
कितना जीरो है देख लो। हम अभी क्या बोले थे आपको, सक्सेसिव इंक्रीमेंट। हम बोले पॉपुलेशन का रेट दस परसेंट है, मतलब एक सौ दस बटे सौ होगा, समझा क्या? दस परसेंट इंक्रीमेंट का मतलब है एक सौ दस बटे सौ, तो एक सौ दस बटे सौ। क्लियर हुआ दोस्त? हम बोले हाँ सर। समझो यहाँ पे तीन साल है तो तीन साल, चार साल का बिगनिंग का मतलब तीन साल है, तो तीन बार एक सौ दस से क्या कर देंगे हम लोग, गुना कर देंगे। अब यहाँ पर देखिएगा कौन कौन है ना, कट्टम पिट्टी मचा देंगे। देख लो यहाँ पे देख लो दो जीरो दो जीरो और एक जीरो, पांच जीरो यहाँ पे घर भेज दिए, एक जीरो से इसको लिपटा दिए। ग्यारह का क्यूब कितना होता है? अरे सर वो तेरह सौ क्या होता है हमारे इकतीस होता है, एक जीरो यहाँ पे चिपकने के लिए बेचैन है, तो कौन सा ऑप्शन है देख लो कहाँ पर है भैया। अच्छा एक जीरो नहीं, एक और यहाँ पे जीरो इसको भी चिपका दो, तो ऑप्शन नंबर देख लो कौन सा है, बोलो ऑप्शन नंबर ए। क्लियर आ गया? तो उम्मीद करते हैं गाइस आज का सेशन में आपने कुछ नहीं सीखा होगा। आप जिस तरह से सॉल्व करते हैं मुझे नहीं पता, बट जिस तरीके से जिस अंदाज में हमने आपको सॉल्व किया, बताइए कमेंट बॉक्स में कि आपको शॉर्ट शॉर्ट ट्रिक कैसा लगा, ठीक है। जो भी टॉपिक पढ़ाएंगे आपको इसी वे में पढ़ाएंगे, इसी अंदाज में पढ़ाएंगे गाइज, ठीक है। चलिए हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए गाइज, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।